Hello and welcome everyone, मैं धीरज यादव आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं हमारे एजुकेशनल प्लेटफॉर्म Competition Community पर। तो अगर हम बात करें आज के सेशन की तो काफ़ी खास होने वाला है आज का सेशन, क्योंकि यहाँ पे हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं CGPSC Prelims में पूछे गए रीजनिंग सेक्शन के। अगर हम बात करें सीसैट सेक्शन के रीजनिंग में जो भी प्रश्न आपसे पूछे गए थे उनके Detailed Solution पे हम लोग यहाँ पे बात करेंगे। और कहीं ना कहीं जो स्टूडेंट्स के मन में थोड़ा सा डिसअपॉइंटमेंट है एग्जाम में पूछे गए प्रश्नों को लेकर के, तो इसके ऊपर भी हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे। हम ओवरऑल एग्जाम के बाद बारे में तो यहाँ पे डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन अगर मैं बात करूँ यहाँ पे रीजनिंग सेक्शन की, तो रीजनिंग सेक्शन के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ पे हम लोग डिस्कस करेंगे कि क्या वाकई में पेपर इतना टफ था कि अगर हम बात करें यहाँ पे 33% आपको जो क्वालिफाई करने के लिए लाना होता है, क्या वह भी लाना मुश्किल है? तो यहाँ पे ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम बात करें रीजनिंग सेक्शन में, तो रीजनिंग सेक्शन में आपके लगभग 30 क्वेश्चन पूछे गए हैं। और अगर हम बात करें इन 30 प्रश्नों की, तो यहाँ पे अगर हम बात करें 18 से 20 यानी कि मोर देन 50% क्वेश्चंस ऐसे थे जिनको आप इजीली सॉल्व कर सकते थे। अगर आप हमारे साथ सेशन में जुड़े रहे हैं तो आपको यहाँ पे पूछे गए वेरियस लॉजिक, वेरियस टॉपिक्स के तहत जो भी प्रश्न आपको देखने को मिले उन प्रश्नों पे हम लोगों ने ऑलरेडी डिस्कशन किया हुआ है। तो चलिए फटाफट से हम लोग यहाँ पे देखेंगे Detailed Solution Reasoning सेक्शन में पूछे गए प्रश्नों का। तो यहाँ पे कौन से ऐसे प्रश्न थे, जैसे कि अगर हम बात करें आप लोग प्रॉब्लम फेस किए हैं एग्जाम में तो क्यों किए हैं, उसका एक मुख्य कारण यह भी है कि मैं बार बार आपको सेशन में समझाता हूं कि किसी भी क्वेश्चन में आपको कसम खा के नहीं बैठना है कि आज या तो हम रहेंगे या तो क्वेश्चन रहेगा। और ऐसा आप लोगों ने किया है जिसकी वजह से कहीं ना कहीं आपने अपना टाइम वेस्ट किया और आगे due to lack of time आप क्या करें, कहीं ना कहीं डिसअपॉइंट हो गए और जो क्वेश्चन बनने वाले थे उन पर भी आप प्रॉपर फोकस्ड होकर के क्वेश्चन को सॉल्व नहीं कर पाए हैं। ठीक है, तो ये भी एक मुख्य कारण रहा है कि आप लोगों ने क्या किए हैं, गलत अटेम्प्ट किए हैं या फिर क्वेश्चंस आपके छूट गए हैं। ठीक है, इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो जैसा कि अगर हम बात करें यहाँ पे सेट ए की मैं चर्चा कर रहा हूँ, सेट ए में जो भी आपके रीजनिंग सेक्शन में नंबरिंग के अकॉर्डिंग क्वेश्चंस देखने को मिले वो प्रश्न आपके यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें इस पहले प्रश्न की, तो इस पहले प्रश्न का सॉल्यूशन क्या होने वाला है इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो अगर आपको ध्यान हो तो ऐसे क्वेश्चन के लिए मैंने आपको दो अप्रोच बताए कि ऐसे क्वेश्चन को दो अलग अलग अप्रोचेस हम लोग कैसे सॉल्व कर सकते हैं। और यहाँ पे जो सबसे पहला लॉजिक मैंने बताया था कि आपको इस प्रकार के प्रश्नों में सबसे पहले क्या करना होता है, sum of place value. Place value का क्या करना होता है, लेटर्स की प्लेस वैल्यू का सबसे पहले आपको सम करना होता है। तो जैसा कि यहाँ पे आपको वर्ड इंजीनियर दिखाई दे रहा है, वर्ड आपको दिखाई दे रहा है इंजीनियर, तो अगर हम बात करें वर्ड इंजीनियर के लेटर्स की प्लेस वैल्यू की, तो यहाँ पे ई की प्लेस वैल्यू हो जाएगी फाइव, एन की प्लेस वैल्यू हो जाएगी फोर्टीन, जी की सेवन, आई की नाइन, एन की फोर्टीन, ई की फाइव और ई की अगेन फाइव और आर की एटीन। इन सब का अगर हम सम करते हैं तो ये हो जाएगा नाइनटीन प्लस सेवन हो जाएगा आपका ट्वेंटी सिक्स प्लस नाइन हो जाएगा आपका थर्टी फाइव प्लस फोर्टीन हो जाएगा आपका thirty five plus ten forty five plus four forty nine plus ten fifty nine plus eighteen यानी कि sixty seven plus ten seventy seven. तो यहाँ पे आपको सेवेंटी सेवन देखने को मिल रहा है प्लेस वैल्यू का सम। और अगर आपको ध्यान हो तो मैंने आपको यह भी बताया कि जो भी लॉजिक यहाँ पे अप्लीकेबल होंगे लेटर्स के लिए, सेम आपका अपोजिट लेटर्स के लिए भी अप्लीकेबल होते हुए दिखाई देंगे। तो अगर हम यहाँ पे 77 में नंबर ऑफ लेटर्स का सम कर दें या नंबर ऑफ वॉवेल या नंबर ऑफ कॉन्सोनेंट्स की बात करें तो भी आपको 131 बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। यानी कि अब हम बात करेंगे यहाँ पे अपोजिट लेटर्स की प्लेस वैल्यू के सम की। और अगर यहाँ पे आपको अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू का सम निकालना है तो आपको अपोजिट लेटर लिख करके उसकी प्लेस वैल्यू दोबारा से लिखने की जरूरत नहीं है। करना क्या है आपको, जितने नंबर ऑफ लेटर्स हैं, हमें पता है अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू का सम कितना होता है, 27 होता है। तो 27 को अगर हम यहाँ पे मल्टीप्लाई कर दें नंबर ऑफ लेटर से, यानी कि 27 इंटू एट, तो आठ दूनी सोलह, आठ सते छप्पन, यानी कि सोलह पाँच इक्कीस, दो सौ सोलह आपको यहाँ पे मिल जाएगा 216। और 216 में से अगर हम 77 को क्या कर दें, माइनस कर दें, तो हमें अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू का सम मिल जाएगा, यानी कि 16 में से 7 जाएगा 9 बचेगा, और यहाँ पे 11 में से 7 जाएगा 2 बचेगा, सॉरी यहाँ जीरो था, ठीक है 12, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें 10 हो जाएगा, 10 में से 7 जाएगा तो बचेगा आपका 3 और यहाँ पे आपका बचेगा 1, यानी कि 139 आपको देखने को मिल रहा है अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू का सम। अब यहाँ पे आपको नंबर देखने को मिल रहा है 139, इट मींस कि अगर हम वन थ-, 131 आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, इट मींस कि अगर हम 139 में से नंबर ऑफ लेटर्स को क्या कर दें, माइनस कर दें। नंबर ऑफ लेटर्स कितने हैं, 8, माइनस 8 करेंगे तो वैल्यू मिल जाएगी हमें कितनी, 131। क्लियर। अब क्या ये सेम लॉजिक यहाँ पे इनकम के लिए भी अप्लीकेबल होता हुआ दिखाई दे रहा है, तो इनकम में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट ही इसके अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू को यहाँ पे लिखेंगे। इनकम में अगर हम क्या करें, इनकम के लेटर्स के, के अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू लिखे तो आई का अपोजिट होता है आर, आर की प्लेस वैल्यू होती है 18, एन का अपोजिट एम प्लेस वैल्यू 13, सी का अपोजिट एक्स प्लेस वैल्यू 24, ओ का अपोजिट एल प्लेस वैल्यू 12, एम का opposite N place value 14, E का opposite V place value 22। इन सब का अगर हम सम करें तो 8 3 11 4 15 2 17 4 21 और 2 23, यानी कि 3। फिर यहाँ पे देखेंगे तो 4 5 2 7 1 8 1 9 2 11, कुछ गड़बड़ हो गई, तेईस, अच्छा दो, कैरी दो जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा तीन एक चार, चार दो छः, एक सात, एक आठ, दो दस, यानी कि एक सौ तीन। वैल्यू आपको देखने को मिल रही कितनी, एक सौ तीन, hundred and three. Hundred and three में से अगर हम यहाँ पे नंबर ऑफ लेटर को माइनस कर देंगे तो यहाँ पे आपको वैल्यू कितनी मिल जाएगी, वैल्यू मिल जाएगी आपको 97, यानी कि सेम लॉजिक आपको यहाँ पे भी अप्लीकेबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। तो हमें क्या करना है, पूछे गए वर्ड के लिए, पूछा किसके लिए गया है वर्ड, टीचर के लिए। तो फटाफट से देखिए T E A C H E R, teacher. Teacher में अगर हम अपोजिट लेटर की प्लेस वैल्यू की बात करें तो टी का opposite G, place value seven, E का opposite V, place value twenty two, A का opposite Z, place value twenty six, C का opposite X, place value twenty four, H का opposite S, place value nineteen, E का opposite V, place value twenty two, I और आर का opposite I, place value nine. इन सबको जोड़ करके क्या करना था हमें, माइनस सेवन कर देना था। इन सबको जोड़ करके माइनस सेवन कर देना था, तो सेवन को हम पहले ही क्या कर देते हैं, एलिमिनेट कर देते हैं। अब जोड़ेंगे तो दो और छः आठ हो गया, आठ चार बारह, बारह नौ इक्कीस, दो तेईस और नौ बत्तीस, यानी कि दो कैरी जाएगा तीन, तीन दो पाँच, दो सात, दो नौ, एक दस और दो बारह, यानी कि हंड्रेड एंड ट्वेंटी टू क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं हम लोग यहाँ पे अगले क्वेश्चन के लिए। अगर हम बात करें अगले क्वेश्चन की तो अगला क्वेश्चन देखो बहुत ज्यादा अब डिटेल में मैं आपको नहीं सॉल्यूशन में डायरेक्ट क्वेश्चन के लॉजिक पे आऊंगा, डायरेक्ट हम लोग लॉजिक की बात करेंगे कि क्या लॉजिक आपको, किस लॉजिक से आप यहाँ पे बना सकते हैं। नेक्स्ट अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो आपका नंबर सीरीज पर बेस्ड क्वेश्चन है। ये क्या है, थर्टी थ्री है, थर्टी फाइव है, फोर्टी टू है, फिफ्टी फोर है, sixty six, ninety six, one one three and one six nine. Next one question mark. ठीक है, फटाफट से इन सबका क्या निकाल लेते हैं, डिफरेंस निकाल लेते हैं। डिफरेंस की बात करें तो यहाँ पे आपको डिफरेंस देखने को मिल रहा है दो का, यहाँ पे आपको डिफरेंस सात का देखने को मिल रहा है, फिर यहाँ पे आपको बारह का डिफरेंस, यहाँ पे भी आपको बारह का डिफरेंस, यहाँ पे आपको तीस का डिफरेंस और फिर यहाँ पे आपको सत्रह का डिफरेंस और यहाँ पे छप्पन का डिफरेंस। ठीक है, चलिए अब हम क्या करेंगे, इनके डिफरेंस के भी अल्टरनेट अगर डिफरेंसेस की बात करें, मैं डायरेक्ट लॉजिक पे आ रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देखेंगे इनके बीच में पाँच का डिफरेंस, इनके बीच में पाँच का डिफरेंस, यानी कि नेक्स्ट वाले के बीच में भी कितने का डिफरेंस होगा, पाँच का डिफरेंस होगा। तो यानी कि सात से बारह पे गए पाँच का डिफरेंस, बारह से सत्रह पे गए पाँच का डिफरेंस, सत्रह से पाँच पे जाएंगे तो बाईस मिलेगा। और यानी कि आप देख सकते हैं कि जब हमने 96 में 17 जोड़ा तो अगला टर्म मिला, इसी प्रकार हम जब 169 में 22 जोड़ेंगे तो अगला टर्म मिलेगा, तो वैल्यू कितनी हो जाएगी 191, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। ठीक है, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका मिसिंग नंबर पर बेस्ड है और डायरेक्ट ही हम यहाँ पे लॉजिक की बात करेंगे, लॉजिक के ऊपर डिस्कशन करेंगे।
तो अगर हम यहाँ पे बात करें लॉजिक की, तो लॉजिक क्या लगता हुआ दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पे लॉजिक जो आपका लग रहा है वो क्या लग रहा है, सेवन की पावर फोर में से हमें क्या करना है, ये वैल्यू को माइनस करना है। जो आपके ऊपर वाले नंबर है उनकी पावर फोर करेंगे तो पावर फोर आप कैसे निकालोगे, तो दो तरीके हैं, या तो इसका क्यूब निकाल लो, सात का क्यूब कितना होता है तीन सौ तिरालीस, मल्टीप्लाइड बाई सेवन कर दो और उसके बाद क्या करो, इसमें से आप घटा दो वन फोर सेवन फोर को। दूसरा तरीका क्या है किसी नंबर की पावर फोर निकालने का, कि उस नंबर का स्क्वायर करिए और जो वैल्यू मिलती है फिर अगेन आप उसका भी स्क्वायर कर दीजिए। और स्क्वायर और क्यूब के ऊपर मैंने हमेशा डिस्कस किया हुआ है कि आप लोगों को कम से कम 30 तक के स्क्वायर बिल्कुल ओरली रटे हुए होने चाहिए। उसके बाद 40 से 60 तक के स्क्वायर कैसे निकालते हैं, इसके शॉर्टकट ट्रिक के ऊपर भी हमने डिस्कस किया हुआ है। साथ ही साथ एटलीस्ट आपको 20 तक के क्यूब्स की वैल्यू एकदम आपके टंग पे होनी चाहिए। और यहाँ पे आप बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन देखेंगे जो कि आपके स्क्वायर और क्यूब्स के ऊपर बेस्ड हैं। तो अगर हम बात करें इस पर्टिकुलर क्वेश्चन की, तो सेवन का स्क्वायर करोगे तो हो जाएगा 49 और 49 का स्क्वायर कैसे निकालोगे तो 50 से कितना कम है, एक कम है। तो 25 में से हम लोग क्या करते थे, एक घटा देते थे, वैल्यू मिल जाती थी 24 और एक का स्क्वायर होता है एक, तो जीरो एक। अब 24 जीरो एक में से अगर यहाँ पे आप चौदह सौ चौहत्तर को माइनस करोगे तो 11 में से चार गए सात, नौ में से सात गए दो, और यहाँ पे आपका बचेगा तेरह में से चार गए नौ, यानी कि 927 यहाँ पे आपको बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इन द सेम वे छह का स्क्वायर करोगे कितना, 36, और 36 का स्क्वायर करोगे तो कितना हो जाएगा बारह सौ छियानवे, twelve ninety six. Twelve ninety six में आप नाइन फोर्टी सेवन को माइनस करोगे तो 16 में से 7 जाएगा तो 9 बचेगा, 8 में से 4 जाएगा तो 4 बचेगा, और यहाँ पे 11 में से बारह में से 9 जाएगा तो 3 बचेगा, यानी कि 349 यहाँ पे आपको वैल्यू देखने को मिल रही है। उसी प्रकार हम यहाँ पे बात करें तो 4 का स्क्वायर होगा 16, 16 का स्क्वायर हो जाएगा 256, और 256 में से जब आप एक सौ उनचास को घटाओगे यानी कि 256 माइनस वन फोर्टी नाइन आप करोगे तो 16 में से 9 गया तो 7 बचेगा, 4 में से 4 गए तो 0 बचेगा, एक दो में से 1 गए तो 1 बचेगा, यानी कि 107 ऑप्शन नंबर ए क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। फटाफट से बात करते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अगले क्वेश्चन का आयोग ने आंसर माना है ऑप्शन नंबर सी। इसमें एग्जैक्ट क्या लॉजिक लग रहा है वो मैं भी यहाँ पे आपको डिस्कस नहीं कर पाऊंगा क्योंकि यहाँ पे एग्जैक्ट लॉजिक क्या लग रहा है वो मुझे भी नहीं पता है, ठीक है। ये हालांकि अगर हम बात करें ऑप्शन नंबर ए की तो ऑप्शन नंबर ए में भी एक लॉजिक यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा था। जैसे कि अगर हम बात करें वन टू फोर की तो वन टू फोर के डिजिट का अगर हम सम करेंगे तो सेवन मिलेगा, एट और एट की बात करें इसको अगर हम यूनिट डिजिट में कन्वर्ट करेंगे तो यहाँ पे भी आपको सेवन मिलेगा, और अगर हम बात करें फाइव प्लस थ्री की तो यहाँ पे आपको एट मिलेगा। तो ऑप्शन नंबर ए में भी आपको इस प्रकार की श्रृंखला दिखाई दे रही है, छः पाँच ग्यारह, एक एक को मिलाओगे तो दो, सात तीन दस एक ग्यारह, एक और एक को मिलाओगे तो दो, और यहाँ पे आठ चार बारह, दो और एक को मिलाओगे तो तीन। तो यहाँ पे इस प्रकार से भी ये लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा था, लेकिन आयोग ने यहाँ पे ऑप्शन नंबर सी को आंसर माना है। क्या एग्जैक्ट लॉजिक है वो हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे, ठीक है। <clears throat> कितने लोगों ने यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए मार्क किया था सभी लोग कमेंट करके बताएंगे।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ब्लड रिलेशन पर बेस्ड है, यानी कि फैमिली ट्री पर आधारित आपको क्वेश्चन देखने को मिला। अगर आप हमारे सेशन में जुड़े रहें तो आसानी से आपने इस क्वेश्चन को बनाया होगा। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अभी तक अगर हम बात करें जैसे कि कोडिंग डिकोडिंग का जो पहला क्वेश्चन था, आसानी से बनाया जा सकने वाला क्वेश्चन था। दो प्रश्न यहाँ पे भी आप आसानी से बना सकते हैं अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स की। करना क्या, फटाफट से आपको स्ट्रक्चर यहाँ पे ड्रॉ करना है। थोड़ा सा अगर हम बात करें यहाँ पे इंग्लिश और हिंदी में, तो देखो हिंदी आपके लिए यहाँ पे काफी हेल्पफुल होने वाली है कि यहाँ पे आपको एक्स्ट्रा पॉसिबिलिटीज बनाने की जरूरत नहीं है। जैसा कि अगर हम बात करें इंग्लिश की, तो इंग्लिश में पेटर्नल अंकल का मतलब क्या होता है, फूफा भी होता है और चाचा भी होता है। लेकिन यहाँ पे हिंदी में आपको क्लियरली चाचा या फिर चाची करके टर्मिनोलॉजी दी हुई है, तो आपको एक्स्ट्रा रिलेशन एज्यूम करने की जरूरत नहीं है। अगर हम बात करें यहाँ पे क्वेश्चन की, तो बोला है P Q R S T U V W और एक्स एक परिवार के नौ सदस्य हैं जो एक भीषण चक्रवात के कारण घर में फंस गए हैं। नौ सदस्यों में तीन विवाहित जोड़े हैं, तो सबसे पहले हम लोग लिख लेंगे क्या, थ्री क्या है, मैरिड कपल्स हैं। ठीक है, यहाँ पे बोला है एक बच्चे के माता पिता दोनों जीवित हैं। एक ऐसा बच्चा है जिसके माता पिता क्या है, दोनों जीवित हैं। ठीक है, यहाँ पे बोला जा रहा है आर टी का चाचा है, तो सबसे पहले अगर हम बात करें R is the paternal uncle of T, तो आर अगर टी का चाचा है तो टी के होंगे फादर, और फादर का भाई कौन है, आर. फादर का भाई कौन है, आर. तो बोला जा रहा है आर टी का चाचा है जो वी की इकलौती बेटी है। जो जो किसके लिए आया, तो जो आया यहाँ पे आपका टी के लिए, जो क्या है, वी की इकलौती बेटी। तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटी बनेगा, या तो ये खुद वी हो जाएगा या तो इनकी पत्नी कौन हो जाएंगी, वी हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपकी जो दूसरी वाली पॉसिबिलिटी है वो आगे चल के आपको कैंसिल होती हुई दिखाई देगी अगर आपने इसको सॉल्व किया होगा तो, यानी कि इसी को हमें क्या मानना है, वी मानना। हालांकि एग्जाम में आपको दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स लेकर के चलने पड़ते, ठीक है। यहाँ पे स्पेस ना होने के कारण मैं एक ही स्ट्रक्चर पे आपको सॉल्व करा दे रहा हूँ। आगे की अगर हम बात करें, डब्ल्यू एक्स की क्या है, चाची है जो आर की इकलौती बेटी है। तो आर की इकलौती बेटी कौन है, एक्स। और डब्ल्यू क्या है, एक्स की चाची है, यानी कि ये इनके पिता हो गए, पिता का भाई हो गया चाचा, और इनकी पत्नी क्या हो जाएंगी, चाची हो जाएंगी, यानी कि डब्ल्यू क्या है, एक्स की चाची है जो आर की इकलौती बेटी है। आगे की बात करें तो एस क्यू की बहू है। एस क्या है, क्यू की बहू है जो डब्ल्यू का पिता है। डब्ल्यू का पिता कौन है, क्यू। डब्ल्यू का पिता कौन है, क्यू। और बोला जा रहा है एस क्या है, क्यू की बहू है, यानी कि डॉटर इन लॉ है। तो डॉटर इन लॉ होने की कंडीशन क्या है कि डब्ल्यू का कोई एक भाई होगा जो कि मैरिड होगा किसके साथ में, एस के साथ में। क्लियर। आगे की अगर हम इंफॉर्मेशन की बात करें अच्छा, यहाँ पे टी का भी जेंडर क्लियर है, बोला गया था आर टी का चाचा है जो वी की इकलौती बेटी, यानी कि टी क्या है, बेटी है, ठीक है। आगे की अगर हम इंफॉर्मेशन की बात करें तो बोला है वी का विवाह एस से नहीं हुआ है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं V is not married with S because V is married with W. आगे की इंफॉर्मेशन की बात करें तो यू पी की माँ है जो महिला सदस्य नहीं है। यू क्या है, पी की माँ है जो महिला सदस्य नहीं, तो ये हो जाएगा आपका पी और ये हो जाएगी आपकी यू। यानी कि आप क्लियरली देख सकते हैं नौ मेंबर्स के लिए यहाँ पे आपका स्ट्रक्चर बन चुका है और यहाँ से आसानी से आप दो क्वेश्चन को करेक्ट बना सकते थे बिना किसी कठिनाई के, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें पहले प्रश्न की तो पूछा गया है यू का वी से क्या संबंध है, how is U related to V. तो ये हो गई इनकी पत्नी, पत्नी के ये हो गए पिता यानी कि ससुर, और ये हो जाएंगी सास यानी कि मदर इन लॉ। हिंदी की बात करें तो सास, इंग्लिश की बात करें तो मदर इन लॉ। <clears throat> अगले प्रश्न की बात करें यहाँ पे जो आपसे पूछा गया है टी का क्यू से क्या संबंध है, how is T related with Q. तो टी का क्यू से क्या संबंध है, दो जनरेशन नीचे में फीमेल मेंबर है तो क्या हो जाएगी, ग्रैंड डॉटर। आसानी से देख के आप आंसर मार्क कर सकते थे। स्मार्ट तरीके भी आपको बताएं कि कैसे आप अपना टाइम बचा सकते हैं। आप अगर हमारे सेशन में जुड़े रहते हैं तो कहीं ना कहीं आप वहां पे ना सिर्फ क्वेश्चन को बनाना सीख रहे हैं बल्कि आप क्या कर रहे हैं, टाइम मैनेजमेंट के भी आप तरीके सीख रहे हैं कि कैसे आप मिनिमम टाइम में मैक्सिमम नंबर ऑफ क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर सकें। साथ ही साथ आपको कौन से क्वेश्चंस में फंसना नहीं है, अटकना नहीं है, टाइम नहीं वेस्ट करना है, इसके ऊपर भी हम लोगों ने डिस्कशन किया हुआ था। तो जिन भी बच्चों ने ये गलतियां नहीं करी होंगी, एटलीस्ट यहाँ पे आपके पास 18 से 20 क्वेश्चन ऐसे रहे होंगे जिनको आप इजीली रीजनिंग सेक्शन में आप बना पाए होंगे, ठीक है। बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका सिलॉग्स पर बेस्ड है और अगर हम बात करें सिलॉग्स की तो सिलॉग्स में यहाँ पे कह सकते हैं कि थोड़ा सा जो आपका बैंकिंग के पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन आपको देखने को मिल रहा है। हालांकि आइदर और मैंने कहा था नहीं पूछा जाता है, तो आइदर और देखने को नहीं मिला है, लेकिन फिर भी यहाँ पे ओनली या फिर ओनली और फ्यू वाले क्वेश्चंस आपको देखने को मिले हैं। तो ऑब्वियस सी बात है सेशन में मैंने इसके ऊपर डिस्कशन नहीं किया था, ओनली या फिर ओनली फ्यू के ऊपर मैंने डिस्कशन नहीं किया था, तो ये भी बात बिल्कुल एक्सेप्टेबल है मेरे लिए। सिलॉक्स के बेसिक जो क्वेश्चंस होते हैं उन पे हम लोगों ने क्या किया था, डिस्कशन किया हुआ था, लेकिन यहाँ पे ओनली या फिर ओनली या फ्यू वाले आपको क्वेश्चंस देखने को मिले। इनका आंसर क्या होगा, कैसे बनाना है, और आगे आपके अपकमिंग क्लास में जो, अ, एसएससी वाली क्लास है वहाँ मैंने कहा था किसी भी सेशन को अगर आपको डिटेल में देखना है तो वहाँ पे जुड़ करके आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे इस क्वेश्चन के लिए अप्रोच क्या होगा इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे, आंसर क्या होने वाला है। तो सभी शहर क्या है, जिले हैं, सभी शहर जिले हैं। इसके बाद आपसे बोला जा रहा है कोई शहर राज्य नहीं, कोई भी शहर राज्य नहीं है, स्टेट नहीं है। फिर आगे आपसे बोला जा रहा है केवल देश क्या है, राज्य है, केवल देश, ओनली कंट्री आर स्टेट्स, यानी कि only country state, only country क्या है, स्टेट है। केवल देश राज्य है, तो केवल के केस में क्या होता है, केस रिवर्स हो जाता है, ऑल का केस बन जाता है। जैसे कि अगर हम कहें Only father, only males are father. अगर हम आपको एक स्टेटमेंट दें ओनली मेल्स आर फादर, तो क्या हो जाएगा, ऑल फादर्स आर मेल, इस प्रकार से स्ट्रक्चर बनेगा। हालांकि सिलॉक्स की अगर हम बात करें तो ओनली हमने कहा male, only males are father हमने कहा, अगर इसको आप रिवर्स कर दोगे तो भी आपका स्ट्रक्चर रिवर्स बनेगा, उसको आपको मानना पड़ेगा। ये सिलॉक्स की हम बात करें, ठीक है, ना कि लॉजिकल वेन डायग्राम की। लेकिन अगर हम बात करें ओनली वर्ड के जुड़ जाने से, तो पहली चीज तो क्या होगा, केस आपका रिवर्स बनेगा, यानी कि सारे के सारे स्टेट क्या हो जाएंगे, कंट्री हो जाएंगे। दूसरी बात क्या हो जाएगी इंपॉर्टेंट, कि अब स्टेट कंट्री के अलावा किसी दूसरे एलिमेंट का पार्ट नहीं हो सकता। जैसा कि ओनली वर्ड आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है, तो अब स्टेट कंट्री के अलावा किसी दूसरे एलिमेंट का पार्ट नहीं हो सकता। अब यहाँ पे हम बात करेंगे कंक्लूजन की, तो कंक्लूजन में आपसे बोला जा रहा है सभी शहर राज्य हो सकते हैं, सभी शहर राज्य हो सकते हैं। तो पहले ही आपका शहर और राज्य में नो का रिलेशन दिखाई दे रहा है, यानी कि कोई भी एलिमेंट एक दूसरे का पार्ट नहीं हो सकते। तो पहला वाला तो हो गया डेफिनेटली फॉल्स। दूसरे वाले की बात करें, सभी दूसरे वाले की बात करें, कुछ राज्य जिले हो सकते हैं, कुछ राज्य क्या हो सकते हैं, जिले हो सकते हैं। तो हमें पता है राज्य जो है वो केवल और केवल क्या हो सकता है, देश हो सकता है, केवल कंट्री हो सकता है, यानी कि ये वाली बात भी क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी, यहाँ पे पॉसिबिलिटी भी नहीं बनेगी। नेक्स्ट वन बात करें, सभी देश जिला हो सकते हैं। सभी देश को अगर हम जिले में ले जाते हैं तो देश के साथ साथ स्टेट को भी जाना पड़ेगा, जो कि पॉसिबिलिटी नहीं, यानी कि जो आपका स्टेट है वो जिले देश के अलावा किसी दूसरे एलिमेंट का पार्ट नहीं हो सकता, जैसा कि यहाँ पे आपको केवल शब्द देखने को मिल रहा है। और लास्ट वन अगर हम बात करें, कोई देश शहर नहीं है, कोई भी देश आपका शहर नहीं है, यानी कि कोई भी कंट्री सिटी नहीं है, तो ये हो जाएगा आपका कांड से। क्यों? क्योंकि स्टेट वाले पार्ट को छोड़ करके कंट्री का जो बाकी हिस्सा है वो सिटी का पार्ट हो सकता है। जैसे कि हम लोगों ने पढ़ा है कि जब परिवार के छोटे मेंबर का झगड़ा होता है तो बड़ा मेंबर आपका बात कर भी सकता है और नहीं भी कर सकता, ठीक है। यानी कि यहाँ पे अगर हम उत्तर की बात करें तो कोई निष्कर्ष अनुसरण नहीं करता, ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। अगले यहाँ पे अगर हम क्वेश्चन की बात करें तो अगला क्वेश्चन यहाँ पे कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड है। फटाफट से यहाँ पे हम लोग लॉजिक की चर्चा करेंगे। लॉजिक की बात करें तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है D E P L O R E, ठीक है। इसके कोड की अगर हम बात करें तो सबसे पहले जो हमारा अप्रोच होता है उसकी हम लोग यहाँ पे चर्चा कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लोग लिखते हैं जो भी आपका दिया गया शब्द है, उसके बाद हम लोग लिखते हैं इसका कोड, यानी कि ये हो जाएगा फाइव, ये हो जाएगा सिक्सटीन, ये हो जाएगा ट्वेल्व, ये हो जाएगा फिफ्टीन, एटीन एंड फाइव। अब यहाँ पे आप देखेंगे कि जो भी आपके सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाले लेटर हैं उनके अपोजिट लेटर का प्लेस वैल्यू आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। जैसे हम बात करें डी की, तो डी आपका एक सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाला लेटर है। यहाँ पे आपको 23 यानी कि डब्ल्यू की प्लेस वैल्यू लिखी हुई दिखाई देगी। ई आपका सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाला लेटर है यहाँ पे, तो ई का अपोजिट हो जाएगा वी, प्लेस वैल्यू 22। पी यहाँ पे डबल डिजिट वाला है तो इसी के डिजिट्स का हमने क्या कर दिया है, सम कर दिया, तो छह और एक सात, यहाँ भी डबल डिजिट तो दो और एक तीन, यहाँ भी डबल डिजिट तो पाँच और एक छः, यहाँ भी डबल डिजिट तो आठ और एक नौ, यहाँ पे सिंगल डिजिट तो इसका अपोजिट लेटर का प्लेस वैल्यू यानी कि 22।
इसी प्रकार से आपको नेक्स्ट वर्ड में भी देखने को मिलेगा। आर आपका डबल डिजिट प्लेस वैल्यू वाला लेटर है तो नौ, फिर एच सिंगल डिजिट तो एच का अपोजिट एस प्लेस वैल्यू नाइनटीन, ई का opposite V place value twenty two, T का अपोजिट सॉरी टी आपका डबल डिजिट है तो टू प्लस जीरो करोगे तो टू मिल जाएगा, ओ आपका डबल डिजिट है तो पाँच एक करोगे तो छः मिल जाएगा, आर आपका डबल डिजिट है आठ एक करोगे नौ मिल जाएगा, आई आपका सिंगल डिजिट है तो आई का अपोजिट आर प्लेस वैल्यू अट्ठारह, सी आपका सिंगल डिजिट है opposite letter X place value चौबीस। पूछा किसके लिए गया है? पूछा गया आपसे टर्निस के लिए। तो यहाँ पे टी क्या है आपका डबल डिजिट प्लेस वैल्यू वाला लेटर है तो टी की प्लेस वैल्यू होती है बीस और दो और जीरो को मिलाओगे तो दो बनेगा, यानी कि सारे ऑप्शन में आपको दो दिखाई दे रहा है। ए का अपोजिट लेटर होता है छब्बीस, क्योंकि ये सिंगल डिजिट प्लेस वैल्यू वाला लेटर है तो छब्बीस आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, यानी कि टू टू सिक्स के साथ जाएंगे। ये ऑप्शन एलिमिनेट, ये ऑप्शन एलिमिनेट। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें यहाँ पे आर, आर में हो जाएगा आठ एक नौ, यानी कि आपका ऑप्शन बी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए क्वेश्चन के लिए। आगे भी यहाँ पे आप मैच करा सकते थे। एन की प्लेस वैल्यू होती है फोर्टीन, तो चार एक मिलाओगे तो पांच बन जाएगा। आई का अपोजिट होता है आर, प्लेस वैल्यू होती है एटीन, एस का प्लेस वैल्यू होता है नाइनटीन, नाइन प्लस वन मिलाओगे तो टेन बन जाएगा, और एच का अपोजिट होता है एस, प्लेस वैल्यू होती है नाइनटीन, यहाँ पे आपको लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे आपके पास लॉजिक भी है, साथ ही साथ कौन सा आंसर होगा वो भी आप आसानी से मार्क कर सकते थे। एग्जाम में पूरा आपको बनाने की जरूरत नहीं थी, स्मार्ट तरीके से आप आंसर मार्क करके आगे बढ़ सकते थे। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। <clears throat> अगले यदि मैं क्वेश्चन की बात करूं, यहाँ पे क्या लॉजिक लगता हुआ दिखाई दे रहा है, इसके बारे में हम लोग डिस्कशन करेंगे। तो अगर हम बात करें बत्तीस की, तो बत्तीस का अगर हम बात करें स्क्वायर की, तो बत्तीस का स्क्वायर कितना होता है दस सौ चौबीस, यानी कि एक हज़ार चौबीस। एक हज़ार चौबीस में से अगर हम इसको घटाएंगे इस नंबर को एट नाइन्टी सिक्स, ये भी क्वेश्चन बनाने वाला था। स्क्वायर और क्यूब के ऊपर मैंने बार बार कहा है कि आपको स्क्वायर और क्यूब की वैल्यू बिल्कुल ओरली दिमाग में छपी हुई होनी चाहिए, दिमाग में बिल्कुल आपके बैठना चाहिए कि यहाँ पे किसकी स्क्वायर की वैल्यू है या स्क्वायर रूट निकालना, दोनों की वैल्यू आपके दिमाग में बिल्कुल होना चाहिए। तो यहाँ पे अगर हम इनके डिफरेंस की बात करें तो चौदह में से छः जाएगा तो आठ बचेगा, ग्यारह में से नौ जाएगा तो दो बचेगा, और नौ में से आठ जाएगा तो एक बचेगा। यानी कि एक सौ अट्ठाईस की अगर हम बात करें तो थर्टी टू का ये फोर टाइम्स क्या है, मल्टीपल है। थर्टी टू को अगर फोर टाइम्स आप मल्टीप्लाई करोगे तो वैल्यू मिलेगी आपको वन ट्वेंटी एट। यानी कि हमने क्या किया, थर्टी टू का स्क्वायर किया और इसके बाद थर्टी टू मल्टीप्लाइड बाई फोर उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया। क्या सेम लॉजिक यहाँ पे भी हमें लगता हुआ दिखाई दे रहा है? तो अब बात करेंगे हम फिफ्टी थ्री के स्क्वायर की। तो कहोगे फिफ्टी थ्री का स्क्वायर किसको याद रहता है? मैंने सारे तरीके बताए हैं। पचास से कितना ज्यादा तीन, तो पच्चीस में कितना जोड़ना था तीन, यानी कितना हो जाएगा अट्ठाईस, और तीन का स्क्वायर जीरो नौ, अट्ठाईस जीरो नौ माइनस क्या करना है fifty three multiplied by four, value कितनी आ जाएगी दो सौ बारह।
दो सौ बारह को इसमें से घटाओगे तो नौ में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, सात बचेगा। फिर उसके बाद यहाँ पे दस में से एक जाएगा तो कितना बचेगा, नौ बचेगा। फिर यहाँ पे सात में से दो जाएगा तो कितना बचेगा, पाँच बचेगा, और यहाँ पे दो बचेगा, यानी कि दो पाँच नौ सात आपको यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सेम लॉजिक आपको यहाँ पे भी क्या करना था, अप्लाई करना था। 41 का स्क्वायर कैसे निकालोगे, तो 41 के लिए हमने क्या कहा, 50 से कितना कम, 9, तो 25 में से 9 घटाओगे कितना हो जाएगा, 16, और 9 का स्क्वायर होता है इक्यासी। माइनस करोगे 41 इंटू फोर, तो चार चौके सोलह प्लस चार यानी कि एक सौ चौंसठ, एक सौ चौंसठ को इसमें से घटाओगे तो 11 में से 4 गया 7, 7 में से 6 गया 1, 6 में से 1 गया 5, यानी कि 15 17 आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, यानी कि ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। अगले क्वेश्चन की बात करें तो इस पर अलग-अलग तरीके से मेम्स भी देखने को मिले, और इतना भी डिफिकल्ट देखा जाए तो फिगर नहीं है जितना आप लोगों ने इसको बना लिया है। ठीक है, बिल्कुल अगर आप इसको क्या करें अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करके सॉल्व करें तो आप इसको बना सकते थे, और हर एक पार्ट पे आपका ट्रिक अप्लीकेबल होता हुआ दिखाई दे रहा है। देखो कैसे, जिस जिस एरिया को मैं यहाँ पे अलग-अलग कलर से बनाता चल रहा हूँ, केवल उस उस एरिया की हम लोग सेपरेट सेपरेट बात करेंगे। सबसे पहले इस वाले एरिया की अगर हम बात करें तो अगर आपने काउंटिंग ऑफ फिगर का सेशन देखा है तो बताइए इसके ऊपर हम लोगों ने डिस्कस किया हुआ है या नहीं किया हुआ है कि इसमें कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स होंगे, बताओ किया हुआ है कि नहीं किया हुआ है। ये छह पार्ट्स में डिवाइड है तो हमने कहा जितने पार्ट्स में डिवाइड होगा उसका डबल हो जाएगा। तो बताओ यहाँ से बारह आपको ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे कि नहीं दिखाई देंगे। ठीक है, अब अगर हम बात करें इस वाले एरिया की तो बताओ यहाँ से भी आपको बारह त्रिभुज बनते हुए दिखाई देंगे कि नहीं दिखाई देंगे, क्योंकि ये भी क्या है छह पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो यहाँ पे भी हो जाएंगे आपके कितने, बारह ट्रायंगल। क्लियर। चलिए बात करते हैं अब यहाँ पे दूसरे अलग-अलग एरियाज की। तो अगर हम इस एरिया की बात करें, इस एरिया का अगर मैं एक सेपरेट स्ट्रक्चर ड्रॉ करूं तो बताओ यहाँ पे आप आसानी से निकाल सकते हैं कि नहीं निकाल सकते कि कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स बनेंगे। यहाँ पे जितने पार्ट्स में डिवाइड होता था वन प्लस टू करते थे तो थ्री ये हो जाएगा, फिर इसको हमने दो भागों में बांट दिया तो थ्री प्लस थ्री कितने हो जाएंगे, सिक्स हो जाएंगे। तो यहाँ से सिक्स बनेगा कि नहीं बनेगा, क्लियर। फिर हम बात करेंगे इस वाले एरिया की। इस वाले एरिया की अगर हम बात करें तो ये भी आपको बिल्कुल सिमिलर पैटर्न में आकृति दिखाई दे रही है। एक मिनट होल्ड करेंगे।
चलिए, सॉरी फॉर डिस्टर्बेंस, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे इस वाले एरिया की, तो इस वाले एरिया में भी आप क्लियरली देख सकते हैं। अगर इसको मैं हटाऊं तो आपको इस पे भी मैंने बिल्कुल तरीका बताया कैसे निकालेंगे, तो यहाँ से भी आपको छह ट्रायंगल बनते हुए दिखाई देंगे। क्लियर। अब हम बात करें यदि इस वाले एरिया की, अब हम यदि इस वाले एरिया की बात करें तो बिल्कुल सिमिलर पैटर्न आपको यहाँ पे भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है, यानी कि यहाँ से भी आपको कितने छह त्रिभुज बनते हुए दिखाई देंगे, यानी कि प्लस कितना हो जाएगा सिक्स। ठीक है, चलिए हम्म अब हम बात करेंगे इन तीनों एरिया में कॉमन एलिमेंट्स, इन तीनों एरिया को मिला करके जो आपके कॉमन ट्रायंगल्स हैं इसके बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। तो यहाँ पे देखो कॉमन ट्रायंगल कौन कौन से हैं, इन तीनों एरिया को अगर हम मिला करके बनाएं तो कॉमन ट्रायंगल कौन कौन से। तो सबसे पहले तो एक आपका ये वाला बनेगा, एक कॉमन ट्रायंगल आपका ये वाला बनेगा, ठीक है। दूसरा कॉमन ट्रायंगल आपका ये वाला बनेगा, ठीक है, दो हो गए। तीसरे अगर हम कॉमन ट्रायंगल की बात करें तो ये वाला बनेगा, तीन हो गए। और चौथे अगर हम कॉमन ट्रायंगल की बात करें तो ये वाला बनेगा, चार। तो चार कॉमन ट्रायंगल आपको इन तीनों एरियाज को मिलाकर के मिल गए, तो ये हो गया चार। अब बचा अपने पास एक एरिया जो कि कौन सा वाला है, ये वाला है। तो आपको बताना इस एरिया में कितने नंबर ऑफ ट्रायंगल्स हैं। तो देखिए एक तो ये हो जाएगा, दूसरा ये हो जाएगा, तीसरा ये आपको नीचे में दिखाई दे रहा है, और चौथा इन दोनों को मिला करके, यानी कि यहाँ से भी आपको कितने ट्रायंगल मिल जाएंगे, चार। इसके अलावा यहाँ पे आपको कोई भी अतिरिक्त त्रिभुज बनता हुआ दिखाई नहीं दे रहा। ये वाला देखो यहाँ से लाइन आपकी क्या है, यहाँ से लाइन आपकी टेढ़ी है, तो इसको आप ट्रायंगल मत मान लेना, इसको आप ट्रायंगल मत मान लेना, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो बारह तिहाई छत्तीस, छत्तीस और छः बयालीस, बयालीस और आठ पचास, यानी कि यहाँ पे त्रिभुजों की कुल संख्या कितनी हो रही है, फिफ्टी हो रही है, जिसको आप आसानी से क्या कर सकते थे, कैलकुलेट कर सकते थे। फिर से एक बार यहाँ पे देख लीजिए फटाफट से कैसे निकालना है। इस एरिया से अगर हम बात करें तो हमें पता है बारह प्लस बारह कितने हो जाएंगे, चौबीस। फिर अगर हम इस पूरे एरिया की बात करें, इस पूरे एरिया की बात करें तो यहाँ तक से निकालोगे तो छः, फिर यहाँ से यहाँ तक निकालोगे तो छः, और यहाँ से यहाँ तक निकालोगे तो छः, अट्ठारह तो ये हो जाएंगे। फिर जो इनमें कॉमन बन रहे थे, यानी कि एक ये वाला कॉमन बन रहा था, फिर एक ये पूरा वाला कॉमन बन रहा था दो, फिर इसके बाद अगर हम बात करें तो ये वाला आपका मिला करके तीन, और फिर इस पूरे को मिला लेंगे तो कितने हो जाएंगे, चार, ठीक है। यानी कि चौबीस ये हो गए, अट्ठारह ये हो गए, चार ये हो गए, और यहाँ से आपके मिल रहे हैं कितने, चार। यहाँ से आपके कितने मिल रहे हैं, चार, यानी कि एक दो तीन और एक ये वाला चार, ठीक है। तो अट्ठारह चार बाईस और चार छब्बीस और चौबीस मिल करके कितने हो जाएंगे, फिफ्टी। यहाँ पे नंबर ऑफ ट्रायंगल्स आपको देखने को मिलेंगे, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, ठीक है। बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन की।
अगला क्वेश्चन आपका सिलॉक्स पर बेस्ड है। यहाँ पे बोला गया है कुछ फूल क्या है, फल होते हैं, यानी कि सम, कलर चेंज कर लेता हूं, सम फ्लावर्स आर फ्रूट्स, कुछ फ्लावर्स क्या हैं, फ्रूट्स हैं। फिर बोला है सिर्फ कुछ फल क्या है, पौधे हैं, only few fruits are plant, only few fruits are plant, ये हो जाएगा आपका प्लांट। तो ओनली फ्यू के केस में क्या होता है, सम पार्ट होता है as well as some not का केस भी आपको बनेगा, यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें पूरा का पूरा जो फ्रूट है वो प्लांट का पार्ट नहीं हो सकता, लेकिन पूरा का पूरा प्लांट आपका फ्रूट का पार्ट हो सकता है, ठीक है। फिर बोला सिर्फ पौधे पेड़ होते हैं, यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे ओनली प्लांट्स आर ट्री, केवल प्लांट्स ही क्या है, ट्री है, इट मीन्स क्या हो जाएगा, ऑल ट्री आर प्लांट का स्ट्रक्चर यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह कि अब ट्री प्लांट के अलावा किसी दूसरे एलिमेंट का पार्ट नहीं हो सकता, जैसा कि यहाँ पे आपको ओनली या फिर सिर्फ या फिर केवल शब्द दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब हम बात करेंगे यहाँ पे पूछे गए कंक्लूजन की। कंक्लूजन की अगर हम बात करें तो बोला सभी पौधों के फल होने की संभावना है, तो जब पूरे के पूरे पौधे अगर फ्रूट का पार्ट होंगे तो ऑब्वियस सी बात है ट्री को भी फ्रूट का पार्ट होना पड़ेगा, जो कि पॉसिबिलिटी भी नहीं है, जैसा कि आपको यहाँ पे ओनली शब्द या फिर सिर्फ शब्द दिखाई दे रहा है। फिर बोला जा रहा है सभी फलों के फूल होने की संभावना है, सभी के सभी जो फल हैं वो क्या हो जाए, फूल हो जाए, all fruits can be flower, यानी कि यहाँ पे सारे के सारे फ्रूट आपका फ्लावर का पार्ट हो सकते हैं। तो दूसरा कंक्लूजन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, यानी कि इसका एक अगर हम पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाएं तो जो हमारा स्टेटमेंट है वो उसमें क्या करेगा, एग्जिस्ट करेगा। और कैसे पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाते हैं इसके ऊपर भी मैंने सिलॉक्स के सेशन में डिटेल में डिस्कशन किया हुआ है। तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ओनली कंक्लूजन टू फॉलोज, यानी कि सिर्फ निष्कर्ष दो अनुसरण करता है। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका डायरेक्शन एंड डिस्टेंस पर बेस्ड क्वेश्चन है, काफी इजी क्वेश्चन था। देखो यही वो प्रश्न है जिनको आप आसानी से बना सकते थे। ब्लड रिलेशन मिल गया आपको यहाँ पे दो, दो नंबर का क्वेश्चन, एक सीरीज आपको इजी थी। फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो ऑड वन आउट का आपका इजी सा क्वेश्चन देखने को मिला। तो आप ऐसे क्वेश्चंस को भी बनाते तो आप 18 से 20 क्वेश्चन आसानी से बना सकते थे। इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो बोला है एक व्यक्ति बिंदु एम से चलना शुरू करता है, तो अगर हम मान लें इसको बिंदु एम और बोला है वह उत्तर की ओर 10 मीटर चलकर बिंदु पी पर पहुंचता है, तो अगर हम मान लें इसको 10 मीटर तो ये हो जाएगा बिंदु पी। इसके बाद अगर हम बात करें तो बोला जा रहा है बिंदु पी से वह पूर्व दिशा में 9 मीटर चलकर बिंदु एस तक पहुंचता है, यानी कि यहाँ से वो चलता है कितना, 9 मीटर, और ये पहुंचता है बिंदु एस तक। डिस्टेंस कितना है, 9 मीटर है। आगे की अगर हम बात करें बिंदु एस से वह दक्षिण में 6 मीटर चलकर बिंदु आई पर पहुंचता है, यानी कि ये डिस्टेंस है 10, तो 6 वाली दूरी इससे कम होगी, तो इसको हम मान लेते हैं बिंदु आई और ये डिस्टेंस कितना हो गया, 6 मीटर। ठीक है, आई को यहाँ लिख देते हैं।
और ये हो गया छः मीटर, ठीक है। आगे की अगर हम बात करें, अब वह दाईं ओर घूमता है और बिंदु एल पर पहुंचने के लिए चार मीटर चलता है, यानी कि यहाँ से वो किधर मुड़ेगा, राइट मुड़ेगा। राइट मुड़कर कितना चलता है, चार मीटर चलता है। ये डिस्टेंस था नौ, ये डिस्टेंस है कितना, चार। इस बात को आप लोग यहाँ पे थोड़ा सा नोटिस करके रखेंगे कि यानी कि यहाँ पे अगर हम बात करें इस पॉइंट से इस पॉइंट की दूरी कितनी हो जाएगी, पांच मीटर हो जाएगी। अगले अगर हम स्टेटमेंट की बात करें तो क्या लिखा हुआ है, बिंदु एल पर पहुंचकर वह दक्षिण की ओर चलना शुरू कर देता है और वह बिंदु एफ पर पहुंचता है जो बिंदु एम के पूर्व में है। बिंदु एम के पूर्व में यानी कि यहां अगर ये दूरी है आपकी 6 मीटर तो यहां से हम चलेंगे कितना, 4 मीटर। तो यहां से हम पहुंचेंगे कहां, बिंदु एफ पर। तो ये हो जाएगा आपका 4 मीटर और ये हो जाएगा आपका बिंदु एफ, ठीक है। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें, ठीक है, एफ जो है वो एम के पूर्व में है, डिस्टेंस हो गया ये 4, ये हो गया 6, यानी कि टोटल हो गया 10। अब हम बात करेंगे पूछे गए प्रश्न की। तो प्रश्न पूछा यदि बिंदु एन एस से 3 मीटर पश्चिम में है, एस से 3 मीटर पश्चिम में है, तो यानी कि अगर ये टोटल डिस्टेंस था 9, यहां तक था 4, यानी कि अगर हम इसको मान लें बिंदु एन और ये डिस्टेंस मान लें हम 3, तो ये दूरी कितनी हो जाएगी हमारी, ये दूरी हो जाएगी हमारी 6। तो हमसे पूछा क्या गया है, बिंदु एम और एन के बीच की न्यूनतम दूरी, यानी कि अगर हम हाइट की बात करें तो हाइट हो गई 10, बेस की बात करें तो बेस हो गया अपने पास 6, और हमें निकालना हाइपोटेनियस। तो हमें पता है 10 का स्क्वायर प्लस 6 का स्क्वायर कितना हो जाएगा 136, यानी कि 136 की हम बात करें, रूट 136 की अगर हम बात करें तो दिए गए विकल्पों में से आप देख सकते हैं फोर इंटू थर्टी फोर, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि टू रूट थर्टी फोर क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, यानी कि मिनिमम जो डिस्टेंस होगा एम और एन के बीच का वो कितना हो जाएगा टू रूट थर्टी फोर। आसानी से आप इस क्वेश्चन को भी बना सकते थे। अगले अगर हम क्वेश्चन की बात करें, यहाँ पे जो आपसे दूसरा प्रश्न पूछा गया है, पूछा गया यदि बिंदु जे बिंदु पी से 5 मीटर पूर्व में है, बिंदु पी से 5 मीटर पूर्व यानी कि ये हो जाएगा बिंदु जे। अगर ये बिंदु जे है तो यहाँ पे आपसे पूछा गया है तो बिंदु जे बिंदु आई से किस, आई की किस दिशा में है, तो आई पे हम अगर मैप बनाते हैं तो ये डायरेक्शन क्या हो जाएगा हमारा नॉर्थ वेस्ट यानी कि उत्तर पश्चिम। आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्लियर। बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला क्वेश्चन भी आपका नंबर सीरीज पर है, जो कि बिल्कुल बनाने वाला क्वेश्चन था, आसानी से बना सकते थे। करना क्या था आपको यहाँ पे डिफरेंस निकाल लेना था। डिफरेंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे 9 में से 3 जाएगा तो 6 बचेगा, 5 में से 4 जाएगा तो 1 बचेगा, यानी कि 16 का डिफरेंस। फिर हम देखें यहाँ पे कितने का डिफरेंस, तो 17 में से 9 गए 8 और यहाँ पे 9 में से 5 गए 4। फिर हम बात करें तो कितने का डिफरेंस, तो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है 12 का डिफरेंस। फिर हम बात करें तो 19 6 25, यहाँ पे आपको मिल रहा है 36 का डिफरेंस। देखिए यहाँ पे आपको क्या देखने को मिल रहा है, मल्टीप्लाइड बाई 4, यहाँ पे क्या देखने को मिल रहा है divided by, multiplied by 3, और यहाँ पे देखने को मिल रहा है डिवाइडेड बाई फोर, अगेन यहाँ पे मल्टीप्लाइड बाई थ्री। अब नेक्स्ट क्या हो जाएगा, डिवाइडेड बाई फोर, तो थर्टी सिक्स डिवाइडेड बाई फोर करोगे तो वैल्यू आ जाएगी नाइन, और यहाँ पे दो सौ पचपन में नौ जोड़ोगे तो वैल्यू मिल जाएगी दो सौ चौंसठ, यानी कि आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बिल्कुल आसान सा क्वेश्चन था, बनाने वाला क्वेश्चन था, लेकिन इन क्वेश्चंस को भी अगर आप नहीं बना करके आए तो फिर सोचने वाली बात है थोड़ा सा। ये बिल्कुल आसान आसान से प्रश्न है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करें तो आपका फ्लोर बेस्ड पजल पर एक क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया था आपसे, इसको भी फटाफट से हम लोग सॉल्व करेंगे। ये भी आपका इजी क्वेश्चन था और इस प्रकार के प्रश्नों की हम लोग बात करें तो इस प्रकार के पजल को हम लोगों ने क्या किया था, एमसीक्यू वाले सेशन में भी डिस्कस किया था, एज वेल एज जो हमारा लेक्चर था, यानी कि अगर हम बात करें आपके Live Crash Course की तो वहां पे भी हम लोगों ने इस प्रकार के पजल्स को डिस्कस किया था। तो बोला जा रहा है study the following information carefully and answer the given question below. Eight boxes are kept one above the other, ठीक है, आठ बॉक्स एक के ऊपर एक रखे गए हैं। More than five boxes are kept above box A. सबसे पहले इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो पांच से अधिक यानी कि एटलीस्ट छह बॉक्स तो होंगे ही होंगे ए के ऊपर, यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः, और यहाँ हम रख सकते हैं ए, या फिर क्या हो सकता है ए के ऊपर में सात बॉक्स, एक दो तीन चार पाँच छः सात, यहाँ पे रखेंगे ए। दो पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाएंगे, ठीक है। अगली इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला गया है box K is kept immediately above box F, यानी कि एफ के जस्ट ऊपर में क्या रखा गया है, बॉक्स के को रखा गया है, above box X and immediately below M, और एम के जस्ट नीचे, यानी कि यहां हो जाएगा आपका एम। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे बोला गया two boxes are kept between box F and box W. F और डब्ल्यू के बीच में दो बॉक्स है तो इसकी दो पॉसिबिलिटी बनेगी। एक पॉसिबिलिटी क्या बनेगी, देखिए ये हो जाएगा एफ, ये हो जाएगा के, ये हो जाएगा एम, और एफ के नीचे में यहाँ पे दो बॉक्स फिर हो जाएगा आपका डब्ल्यू, और एक पॉसिबिलिटी बनेगी कि डब्ल्यू को हम यहाँ पे रख दें, ठीक है, दो अलग अलग पॉसिबिलिटी बनेगी। आगे की इन्फॉर्मेशन की अगर हम बात करें, देखो जो चीज़ यहाँ पे आपका फिक्स होता जा रहा है उसको फिक्स करेंगे, जो नहीं फिक्स हो रहा है उसको हम एज इन्फॉर्मेशन क्या करेंगे, नोट डाउन करके लिखेंगे ताकि हमें बार बार पैराग्राफ ना पढ़ना पड़े। आगे आपको बोला गया है box H is kept below box W. Box H क्या है, डब्ल्यू के नीचे कहीं पे रखा गया, तो ये तो आपके चार कॉन्जिक्यूटिव पोजीशंस हो गए। यहाँ पे अगर हम बात करें डब्ल्यू के नीचे कहीं पे क्या है, बॉक्स एच को रखा गया है और बोला है एंड अबव बॉक्स क्यू, यानी कि एच क्या है, डब्ल्यू के नीचे है और क्यू के ऊपर है। तो यहाँ से अगर आप देखेंगे तो तीन तीन छः दो आठ, आठ बॉक्सेस ऐसे ही आपके हो जा रहे हैं, यानी कि इसको अगर हम इसमें फिक्स करेंगे तो भी नहीं होगा और यहाँ पे फिक्स करेंगे तो भी नहीं होगा, यानी कि ये कंडीशन क्या हो गई, ये कंडीशन हमारी गलत हो गई। इस कंडीशन को हमें लेकर के नहीं चलना है, तो यहीं से आप इसको पिक करके क्या कर सकते थे, एलिमिनेट कर सकते थे। अब अपने पास यही एक क्या बची है, पॉसिबिलिटी बची हुई है। क्यों एलिमिनेट हुआ ये भी आपने देखा, क्योंकि आठ पोजीशन तो आपके यहीं पे हो जा रहे थे, अगर यहाँ पे फिक्स करोगे तो ये एच की जगह ले ले रहा था, यहाँ पे फिक्स करोगे तो आपका आठ पोजीशन, आठवीं पोजीशन पे सबसे नीचे में ए आपको दिखाई दे रहा है, ठीक है। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की बात अगर हम करें तो यानी कि यहाँ पे हो जाएगा एफ के नीचे में कहीं पे होगा आपका एच, एच के नीचे में कहीं पे होगा क्यू। आगे आपको बोला गया है box B is kept below box Q but not immediately, और बॉक्स बी भी क्या है, क्यू के नीचे है, लेकिन इनके बीच में एटलीस्ट एक बॉक्स तो होगा ही होगा, एटलीस्ट, इससे ज्यादा भी हो सकते हैं, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे आपको बोला है at least four boxes are kept below box F, यानी कि बॉक्स एफ की अगर हम बात करें तो उसके नीचे में कम से कम क्या है, चार बॉक्सेस तो हैं ही। और यहाँ पे हम बात करें तो एफ की पोजीशन ही आपको फोर्थ पोजीशन दिखाई दे रही, कहाँ से, टॉप से। तो अगर हम टॉप से इसको फोर्थ पोजीशन पर रखेंगे तो केवल और केवल चार बॉक्सेस के लिए ही जगह बचेगी, यानी कि इनका पोजीशन क्या हो जाएगा, यहाँ पे फिक्स हो जाएगा डब्ल्यू एम के और एफ, और यहाँ पे भी हम लिखेंगे डब्ल्यू एम के और एफ। दो पॉसिबल स्ट्रक्चर अभी भी हमारे पास बचे हुए हैं, सॉरी यहाँ पे एफ है, ठीक। चलिए अब इसके नीचे में हमें क्या रखना है, एच को रखना है और फिर क्यू को रखना है और बी को रखना है। तो यहाँ पे हमारे पास तीन ही पोजीशन और बोला है कि क्यू और बी के बीच में एटलीस्ट एक बॉक्स तो होगा ही होगा, यानी कि ये कंडीशन भी क्या हो गई, कैंसिल होती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पे अगर हम बात करें तो यहाँ पे हम रख सकते हैं किसको, यहाँ पे हम रख सकते हैं एच को, यहाँ पे हम रख सकते हैं क्यू को, और ये सातवें पोजीशन पे है टॉप से, तो यानी कि एक छोड़ करके यहाँ पे आठवां मेंबर भी होगा जो कि क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। तो जो एक प्रॉपर आपका स्ट्रक्चर बनेगा दी गई पजल के लिए वो इस प्रकार से बनेगा। अगर हम बात करें यहाँ पे पूछे गए प्रश्नों की, यानी कि यहाँ पे भी आप पंद्रह और सोलह दो क्वेश्चन आसानी से आप बना सकते थे। यहाँ पे अगर हम बात करें पूछे गए प्रश्न की तो बोला है निम्नलिखित में से कौन सा सही है। बॉक्स ए सबसे नीचे है तो ये बात गलत है। यहाँ पे बोला है बॉक्स बी बॉक्स एच के ऊपर है तो ये बात भी क्या है, गलत है। फिर बोला है बॉक्स एम बॉक्स डब्ल्यू के ठीक नीचे है, बॉक्स एम बॉक्स डब्ल्यू के ठीक नीचे, यानी कि ये वाला आपका सही दिखाई दे रहा है। नेक्स्ट को भी आप एलिमिनेट कर सकते थे। बॉक्स एच के ऊपर सिर्फ तीन बॉक्स हैं तो बॉक्स एच के ऊपर यहाँ पे आपको चार बॉक्सेस दिखाई दे रहे हैं, यानी कि ये भी क्या है, गलत है। बात करते हैं यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला जो यहाँ पे आपसे प्रश्न पूछा गया था वो पूछा गया था बॉक्स एच के नीचे रखे बक्सों की संख्या डैश के ऊपर रखे बक्सों की संख्या के बराबर, यानी कि अगर हम बात करें बॉक्स एच के तो बॉक्स एच के कितने नीचे कितने बॉक्स हैं, तीन बॉक्स हैं। तो किसके ऊपर तीन बॉक्स आपको दिखाई दे रहे हैं, तो एफ के ऊपर आपको तीन बॉक्स दिखाई दे रहे हैं, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन आपका अगेन किस पर बेस्ड है, तो अगला क्वेश्चन आपका बेस्ड है मिसिंग नंबर पर। यहाँ पे देखते हैं फटाफट से लॉजिक क्या बनता हुआ दिखाई दे रहा है। तो अगर आप यहाँ पे ध्यान देंगे इन नंबर्स पे इन नंबर्स पे अगर यहाँ पे आप ध्यान देंगे तो ये आपका हो जाएगा थर्टीन का स्क्वायर, ये हो जाएगा आपका ट्वेल्व का स्क्वायर और ये हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री का स्क्वायर। और यहाँ पे फिर से आप देख सकते हैं कि स्क्वायर और क्यूब की कितनी महत्वपूर्ण भूमिका रही आपके पूरे के पूरे एग्जाम में। यानी कि अगर हम बात करें यहाँ पे लॉजिक की, तो अगर हम बात करें ऊपर दिए गए नंबर यानी कि थर्टी थ्री की, तो थर्टी थ्री का जो स्क्वायर होता है वो कितना होता है टेन एट्टी नाइन, दस सौ नवासी, यानी कि एक हज़ार नवासी। फिर यहाँ पे उनतीस के स्क्वायर की बात करें तो कितना होता है आठ सौ इकतालीस। इन दोनों को अगर आप जोड़ोगे तो तीन एक चार, चार दो छः और यहाँ पे आठ, यानी कि इन दोनों को जोड़ करके ये नंबर आपको मिल गया। यहाँ पे देखेंगे तो नौ तीन बारह यानी कि दो हासिल लगेगा एक, आठ एक नौ एक दस यानी कि जीरो, यहाँ पे हो जाएगा एक, यहाँ पे हो जाएगा एक, यानी कि ग्यारह सौ दो यहाँ पे ये नंबर मिल जाएगा। अब यानी कि हम बात करें कितने के स्क्वायर में हम क्या करें, बारह को जोड़ दें कि नंबर हमको मिल जाए अट्ठारह सौ इकसठ, तो अट्ठारह सौ इकसठ में से हम क्या करेंगे बारह घटा देंगे, यानी कि यहाँ पे ग्यारह में से दो जाएगा तो नौ बचेगा, फिर उसके बाद यहाँ पे पाँच में से एक जाएगा तो यहाँ पे चार बचेगा और ये हो जाएगा आपका अट्ठारह। अगर हम बात करें अट्ठारह उनचास की किसका स्क्वायर होता है, और मैंने आपसे कहा कि स्क्वायर एज वेल एज आपको क्यूब रूट दोनों ही क्या होने चाहिए, याद होने चाहिए। तो अट्ठारह पच्चीस से कितना कम है, सात कम है, तो पच्चीस से सात कम है यानी कि पचास से सात कम, वैल्यू क्या हो जाएगी फोर्टी थ्री हो जाएगी, और सात का स्क्वायर होता है उनचास, यानी कि फोर्टी थ्री का स्क्वायर कितना हो जाएगा अट्ठारह उनचास। आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे आपका फोर्टी थ्री। ठीक है, इस क्वेश्चन को भी आप बना सकते थे अगर आप थोड़ा सा मेहनत करते, थोड़े से क्वेश्चन की अगर आपको प्रैक्टिस होती तो। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन का जो आयोग ने यहाँ पे आंसर, देखो इस प्रकार के प्रश्नों की हम चर्चा जरूर करेंगे, इस पर्टिकुलर क्वेश्चन पे मैं डिस्कशन नहीं करूंगा। बाकी आपके जो आगे चल के स्टेटमेंट एंड अगर हम बात करें सॉरी सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट पर बेस्ड जो आपके क्वेश्चन है उस पर हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे, यानी कि वहां पे आप आसानी से ऑप्शंस को एलिमिनेट करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। ठीक है, यानी कि आप क्वेश्चन को पढ़ते ही नहीं, सबसे बड़ी गलती ये आप यहाँ पे करते हैं। तो इस क्वेश्चन का जो आयोग ने आंसर माना है, इसको माना है आ, फर्स्ट वाला, इसके ऊपर बहुत ज़्यादा मैं डिटेल में डिस्कशन नहीं करूंगा। ठीक है, बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की, जहां पे आप एलिमिनेशन से क्वेश्चन को आसानी से बना सकते थे। अगले क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे भी थोड़ा सा आपके लिए जान लेना आवश्यक है, क्योंकि यहाँ पे आपको दो सॉल्यूशंस बनते हुए दिखाई दे रहे हैं। हालांकि आयोग ने जिस सॉल्यूशन पर बेस्ड यहाँ पे ऑप्शंस रखे हैं उसकी भी हम लोग चर्चा करेंगे, उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे दिए गए सॉल्यूशन। लेकिन कई सारे बच्चों का दूसरा वाला सॉल्यूशन भी आ, हो सकता है कि आपका एग्जाम में बना हो, तो जितने भी बच्चों का दूसरा वाला सॉल्यूशन बना है वो लोग क्या करेंगे, कमेंट करके बताएंगे। और इन फ्यूचर हो सकता है मे भी आपको यह क्वेश्चन विलोपित होता हुआ भी दिखाई दे सकता है, क्योंकि यहाँ पे दो सॉल्यूशन बन रहे हैं। हालांकि ऑप्शन जो है वो आपका एक पर्टिकुलर सॉल्यूशन पर बेस्ड है, यानी कि दूसरे वाले सॉल्यूशन पर बेस्ड यहाँ पे आपको ऑप्शंस बनते हुए दिखाई नहीं देंगे। तो चलिए फटाफट से इसका सॉल्यूशन और अप्रोच की बात करते हैं। आठ मेंबर्स हैं, तो आठ हम क्या करते हैं, पोजीशन बना लेते हैं और दो पॉसिबल स्ट्रक्चर्स हम लोग लेकर के चलेंगे। आगे की अगर हम बात करें यहाँ पे, तो सबसे पहले आपको दिया गया है Rohan is second to the right of Reshma, यानी कि अगर ये हो गई रेशमा तो सेकंड टू द राइट में कौन बैठा है? रोहन बैठा है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ तक किसी को कोई भी कठिनाई हुई होगी बनाने में। ये भी क्वेश्चन आपका इजी ही था, अगर आपने प्रयास किया होगा तो ज़रूर आप इस क्वेश्चन को बना पाए होंगे, ठीक है। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो बोला है Reshma who is neighbour of Sushma and Sahil. Sushma और साहिल की नेबर रेशमा है, तो यहाँ पे हम सुषमा को रख सकते हैं, यहाँ पे हम साहिल को रख सकते हैं, और एक केस हम यहाँ पे साहिल और सुषमा को रखेंगे। लेकिन आगे आप देखेंगे कि साहिल के इमीडिएट नेबर कौन है यहाँ पे, तो साहिल के इमीडिएट नेबर आपको रूही दिया गया है, तो वो क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। एक ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, एलिमिनेट हो जाएगा। तो यानी कि यहाँ पे हम क्या रखेंगे, साहिल को दोनों में यहाँ पे फिक्स कर लेते हैं, क्योंकि हमें पता है साहिल का इमीडिएट नेबर कौन है, रूही। तो यहाँ पे हो जाएगा आपका साहिल और ये हो जाएगी रूही, ठीक है। और यहाँ पे एक और कौन दिया गया था आपको, तो Reshma is neighbour of Sushma, यानी कि ये हो जाएगी सुषमा और यहाँ पे हो जाएगी सुषमा, ठीक है। चलिए अब बचे हमारे पास तीन पोजीशंस, और तीन पोजीशंस की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे बोला जा रहा है Raunak is not between Sandeep and Srishti. Raunak जो है वो संदीप और सृष्टि के बीच में नहीं बैठा है, यहाँ पे बोला है। अच्छा, साहिल इज, एक लाइन हम लोग मिस कर गए ये वाली, Sandeep is not a neighbour of Rohan, यानी कि संदीप यहाँ पे नहीं हो सकता, संदीप यहाँ नहीं हो सकता और संदीप यहाँ नहीं हो सकता, ठीक है। यानी कि हम संदीप को यहाँ पे बना सकते हैं और एक में हम संदीप को यहाँ पे रख लेते हैं। संदीप के लिए दो पॉसिबिलिटी हो गई, ठीक है। चलिए एक को हमने यहाँ पे बना लिया और एक को हमने यहाँ पे बना लिया। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें तो यहाँ पे आपसे बोला गया था Raunak is not between Sandeep and Srishti. Raunak जो है वो संदीप और सृष्टि के बीच में नहीं है, तो यहाँ पे अगर हम सृष्टि को बना लें तो ये रौनक हो जाएगा। और यहाँ पे बोला है Srishti is not between Ruhi and Sandeep, तो आप देख सकते हैं ये कंडीशन भी फुलफिल हो रही, Srishti is not between Ruhi and Sandeep. In the same way यहाँ पे अगर हम बात करें Srishti is not between Ruhi and Sandeep, तो ये हो जाएगी सृष्टि। और जैसा कि आपसे बोला गया है Raunak is not between Sandeep and Srishti, तो रौनक को हम यहाँ पे बैठा सकते हैं। यानी कि ये वाला स्ट्रक्चर भी आपका सही हो रहा है दी गई कंडीशन के अकॉर्डिंग, और ये वाला स्ट्रक्चर भी आपका क्या हो रहा है, सही हो रहा है। यानी कि दोनों स्ट्रक्चर आपके बन रहे हैं और दोनों स्ट्रक्चर के अकॉर्डिंग आपके जो आंसर हैं वो अलग अलग आएंगे, लेकिन यहाँ पे आपको विकल्प में देखने को नहीं मिलेगा, ठीक है।
तो अगर हम बात करें आयोग ने किस वाले सॉल्यूशन को माना है तो उसी के अकॉर्डिंग आपका यहाँ पे आपको सॉल्यूशन भी बनता हुआ दिखाई देगा। अब आपको बताना है कि आयोग के अलावा जो यहाँ पे दूसरा सॉल्यूशन बन रहा है वो आप में से कितने बच्चों का बना है अगर आपने अटेम्प्ट किया है तो। तो सृष्टि के संदर्भ में रेशमा की स्थिति क्या है? अगर हम बात करें सृष्टि के संदर्भ में रेशमा की स्थिति तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा फोर्थ टू द राइट या फिर फोर्थ टू द लेफ़्ट, जबकि यहाँ पे आपको दिखाई देगा थर्ड टू द राइट या फिर फिफ्थ टू द लेफ़्ट. तो थर्ड टू द राइट भी यहाँ पे आपको ऑप्शन में दिखाई नहीं दे रहा, यानी कि दाहिनी और तीसरा स्थान या बाईं ओर पांचवा स्थान दोनों ही आपको विकल्प में दिखाई नहीं दे रहा। जबकि हम बात करें दाईं ओर चौथा स्थान आपको दिखाई दे रहा है, यानी कि आयोग ने इस वाले सॉल्यूशन को कंसीडर किया है और इसी के अकॉर्डिंग आपको ऑप्शन भी यहाँ पे देखने को मिल रहे हैं, यानी कि यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी। बात कर लेते हैं इसी पर बेस्ड अगले क्वेश्चन की। तो यहाँ पे आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन पड़ोसी नहीं है, तो यानी कि हम इस वाले के अकॉर्डिंग अगर देखें तो साहिल और रूही, तो साहिल और रूही की हम बात करें तो साहिल और रूही पड़ोसी है, ये आपका स्टेटमेंट में ही क्लियर हो रहा है। फिर हम बात करें आपका रौनक और रोहन, रौनक और रोहन की बात करें तो रौनक और रोहन भी यहाँ पे पड़ोसी हैं, ठीक है, जबकि यहाँ पे आप देखेंगे तो रौनक और रोहन पड़ोसी नहीं है, ठीक है। इस वाले सॉल्यूशन में रौनक और रोहन पड़ोसी हैं। सृष्टि और रौनक, सृष्टि और रौनक भी यहाँ पे आपके पड़ोसी हैं, जबकि बात करें संदीप और साहिल की तो ये हो गया संदीप, ये हो गया साहिल, तो आंसर क्या हो जाएगा संदीप और साहिल, यानी कि ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए according to this particular solution, ठीक है, इसके अकॉर्डिंग आपको ऑप्शन ही नहीं दिए गए हैं। बात करते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। चलिए अगले पूछे गए अगर हम प्रश्न की बात करें तो ऑप्शन के एलिमिनेशन से ही आप क्वेश्चन को बना सकते हैं, बिल्कुल कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पे आपसे बोला गया हाल ही में पेशेवर रूप से योग्य युवाओं के लिए नौकरी के बाजार में सुधार हुआ है, फिर भी आपके सामने ऐसे मामले आए हैं जहां कई युवा अभी भी नौकरी पाने में सक्षम नहीं है। आप क्या करेंगे, नौकरी की उपलब्धता बढ़ाएंगे, तो बिल्कुल ये, ये एक आपका क्या हो सकता है, आंसर हो सकता है, इट कैन बी, ठीक है, ये आपका एक आंसर हो सकता है। नेक्स्ट वन अगर हम बात करें, अपने कुछ पैसों से युवाओं की सहायता करेंगे लेकिन प्रक्रिया से समझौता नहीं करेंगे, तो ये वाला आपका आंसर नहीं बनेगा। आप एक कॉमन सेंस वाला क्वेश्चन है, यहाँ पे आप इसको एलिमिनेट कर सकते हैं। युवाओं की रोजगार की जरूरतों को पूरा करने के लिए कुछ प्रतिक्रियात्मक प्रक्रियात्मक कदमों की उपेक्षा करेंगे, यानी कि यहाँ पे बात करी जा रही है इग्नोरेंस की, तो यहाँ पे अगर हम बात करें तो ये वाला भी आपका ऑप्शन नहीं बनेगा। यानी कि हमें क्या करना होता है, हमें दिए गए विकल्पों में से क्या करना होता है, बेस्ट को चुनना होता है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें लास्ट ऑप्शन की, तो बोला है बेरोजगार युवाओं के लिए स्वरोजगार के अवसर पैदा करने हेतु व्यावसायिक प्रशिक्षण जैसे कदम उठाने के लिए नियमों और विनियमों के अनुसार चलेंगे। तो ये आपका क्या कर रहा है, Best way to deal with situation की बात कर रहा है, यानी कि अगर आप देखेंगे तो हमारी जो सरकारें हैं वह भी इस पर कहीं ना कहीं जोर दे रही हैं। अगर हम बात करें तो आपके एंटरप्रेन्योरशिप के लिए आपको बहुत ही तरीके से सहायता प्रदान की जा रही है, आपको अलग अलग तरीके से, चाहे वो आपका फाइनेंशियली हो, टेक्निकली हो या अलग अलग प्रशिक्षण की भी बात करी जा रही है, जैसे कि आपका नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, हालांकि इसका नाम अभी बदल दिया गया है, इसकी शुरुआत भी इसी के तहत की गई थी कि आपको क्या किया जा सके, व्यावसायिक प्रशिक्षण प्रदान किया जा सके, जिससे आप चल करके आगे अगर भविष्य में क्या करते हैं, अपना निवेश करते हैं, अपना एक आप बिजनेस अगर आप क्या करना चाहते हैं, स्टार्ट करना चाहते हैं, तो कहीं ना कहीं आप एक कुशल तरीके से जानकारी के अभाव में ना हो कि आपको जानकारी नहीं किसी भी, अगर हम बात करें व्यावसायिक प्रशिक्षण के तौर पे आपको पूरी प्रॉपर एक जानकारी दी जाती है और साथ ही साथ आपको आर्थिक सहायता भी प्रदान करी जाती है, ठीक है। तो ये आपका best way to deal with situation हो जाएगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा आपका option number D. Next one अगर हम बात करें, यहाँ पे बोला गया है आप एक स्टील फर्म में वरिष्ठ उत्पादन प्रबंधक हैं और आपने गंगा नदी के आर पार रेलवे पुलों के लिए स्टील की आपूर्ति के लिए बोली जीती है। आपको अगले आठ महीनों में अधिकतम उत्पादन सुनिश्चित करने के लिए कहा गया है, आप क्या करेंगे इसके बारे में यहाँ पे डिटेल में डिस्कस करना है, ठीक है। चलिए, तो अपनी टीम के साथ उत्पादन रणनीति की योजना बनाएंगे और नियमित अंतराल पर उत्पादन कार्यक्रम की निगरानी करेंगे। तो ये आपका एक विकल्प हो सकता है। हमने कहा best way to deal with situation की हम बात करेंगे, तो अभी इसको हम एज एन ऑप्शन रख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट वन बात करें, किसी भी तरह से लक्ष्य को पूरा करने के लिए प्रोडक्शन टीम पर दबाव डालेंगे, तो ये यहाँ पे आपका ऑप्शन नहीं बनेगा। यह सोचकर आराम करेंगे कि काम वैसे भी हो जाएगा, तो यह भी नहीं होगा। उच्च प्रबंधन को जिम्मेदारी सौंपेंगे, तो यह भी आपका नहीं होगा। देखो यहाँ पे एज अ बीइंग ऑफिसर आप अपने एंड से क्या इनिशिएटिव लेते हैं इसके बारे में चर्चा करी जाएगी। अगर हम बात करें सिचुएशन रिएक्शन टेस्ट की, तो बेसिकली एग्जामिनर क्या टेस्ट करना चाहता है कि एज अ बीइंग ऑफिसर आप उस पर्टिकुलर सिचुएशन में क्या रिएक्ट करेंगे। जैसे बहुत बार आपको ऐसे भी क्वेश्चंस देखने को मिलेंगे जहां पे आप या तो पुलिस को कॉल कर सकते हैं या तो एम्बुलेंस को कॉल कर सकते हैं और ऑप्शन भी आपको दिए गए होंगे, लेकिन डायरेक्ट उन ऑप्शंस पे जाने के बजाय आप क्या करेंगे, आप अपने एंड से क्या इनिशिएटिव लेंगे, ये ज़्यादा वहाँ पे आपका महत्वपूर्ण हो जाता है और एग्जामिनर भी यही जांचने का प्रयास करता है इन पर्टिकुलर क्वेश्चंस के माध्यम से। तो आप अपनी जिम्मेदारी को किसी दूसरे के ऊपर सौंपने के बजाय आप अपने एंड से क्या इनिशिएटिव लेते हैं, आप कैसे उस सिचुएशन को टैकल करते हैं, इसके बारे में हम लोग क्या करेंगे यहाँ पे चर्चा करेंगे। ऐसे प्रश्नों में इन अगर हम बात करें इस पर बेस्ड हम लोग ऑप्शंस को क्या करेंगे, चुनेंगे, ठीक है। बात करते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। चलिए अगले क्वेश्चन में क्या करना है, देखो बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन है, ये भी आप आसानी से बना सकते थे। अगर हम बात करें चार के स्क्वायर की, तो चार का स्क्वायर होता है सोलह, चार का क्यूब होता है चौंसठ, इन दोनों को हम जोड़ेंगे तो मिलेगा हमें कितना, एट्टी, और प्लस क्या कर देना था हमें, फोर कर देना था। इसी प्रकार हम बात करेंगे सात के स्क्वायर की, तो सात का स्क्वायर होता है उनचास और सात का क्यूब होता है तीन सौ तिरालीस, इन दोनों को हमें जोड़ना है, प्लस का क्या कर देना है, सेवन कर देना है, तो वैल्यू मिल जाएगी सात तीन दस नौ उन्नीस, कैरी जाएगा एक, यहाँ पे हो जाएगा पाँच चार नौ, और तीन, यानी कि तीन सौ निन्यानवे। इसी प्रकार हम बात करें छः के स्क्वायर की तो छः का स्क्वायर होता है छत्तीस और छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह। दोनों को जोड़ेंगे तो छः छः बारह प्लस छः करेंगे तो हो जाएगा अट्ठारह, यहाँ पे हो जाएगा दो और तीन पाँच और यहाँ पे दो, यानी कि वैल्यू बन जाएगी टू फिफ्टी एट। नेक्स्ट वन बात करें तो आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ और आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह और प्लस आठ करोगे तो आठ दो दस चार चौदह का चार हासिल लगेगा एक, यहाँ पे हो जाएगा दो और छः आठ और पाँच, यानी कि पाँच सौ चौरासी जो कि आपको देखने को नहीं मिल रहा है, यहाँ पे आपको मिल रहा है पाँच सौ छिहत्तर देखने को, यानी कि आपका यहाँ पे आठ जुड़ा हुआ दिखाई नहीं दे रहा, तो यही क्या हो जाएगा आपका राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की, जो कि आपका डिसीजन मेकिंग पर बेस्ड है और एमसीक्यू में मैंने बिल्कुल आसानी से बताया कि इस क्वेश्चन को कैसे हल करते हैं। आपको केवल और केवल क्या करना होता है, इन्फॉर्मेशन को नोट करके लिख लेना होता है। तो चलो फटाफट से हम लोग क्या करते हैं, इन्फॉर्मेशन को नोट करके लिख लेते हैं। डायरेक्ट हम यहाँ पे क्वेश्चन की बात करेंगे। यहाँ पे आपका कैंडिडेट के सिलेक्शन की बात करी जाए, नीचे दिए गए प्रत्येक प्रश्न में उम्मीदवार का विवरण दिया गया आपको ऊपर दी गई शर्तों के लिए। ठीक है, चलो हम डायरेक्ट आते हैं क्वेश्चन के ऊपर। दी गई कंडीशंस को लिखते हैं फटाफट से। हम्म, पहली कंडीशन क्या है, कंडीशन वन। कंडीशन वन की बात करें तो candidate should have at least eight S G P A as average. ठीक है, तो यहाँ पे हम लिख लेते हैं एस जी पी ए का एवरेज कितना होना चाहिए, एट होना चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट इंफॉर्मेशन की हम बात करेंगे। नेक्स्ट इंफॉर्मेशन दिया गया candidate should not have more than one backlog in in the semester exams, यानी कि हम बात करें यहाँ पे एटमोस्ट अधिक से अधिक क्या हो सकता है, एक बैकलॉग हो सकता है, अधिक से अधिक एक बैकलॉग हो सकता है। नेक्स्ट अगर हम यहाँ पे बात करें कंडीशन की, तो नेक्स्ट कंडीशन दिया candidate should done graduation in either bachelor of technology in computer science और bachelor of technology in information technology, यानी कि आईटी और सीएस से वो क्या होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए। तीसरी कंडीशन की हम बात करें, आईटी या फिर सीएस से क्या होना चाहिए, ग्रेजुएट होना चाहिए। ठीक है, चौथे अगर हम यहाँ पे कंडीशन की बात करें तो चौथी कंडीशन दी गई है candidate should not be less than 21 years of age and also not more than 27, यानी कि 21 से 26 वर्ष के बीच में क्या होनी चाहिए, इसकी एज होनी चाहिए। ठीक है, अब हम बात करेंगे यहाँ पे एक्सेप्शनल केसेस की। तो एक्सेप्शनल केस में आपको दिया गया है, ए में क्या दिया गया है, यदि दूसरी कंडीशन फुलफिल नहीं होती है तो, यानी कि अगर उसका एक बैकलॉग से ज्यादा है तो, दूसरी कंडीशन यदि फुलफिल नहीं होती है तो यहाँ पे क्या करना होगा, यहाँ पे कैंडिडेट को बोला है इफ सेकंड नॉट देन, या फिर यहाँ पे लिख लेते हैं बट, लेकिन यहाँ पे एसजीपीए में जो उसका एवरेज है वो क्या है, 8.5 है, तो क्या किया जाएगा, तो इसको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा, ठीक है। और नेक्स्ट एक्सेप्शनल केस क्या है बी में, यदि आपका पहला कंडीशन फुलफिल नहीं होता है तो, यानी कि अगर एसजीपीए में आपका 8% एवरेज नहीं है तो इफ नॉट वन बट, तो यहाँ पे क्या करना होगा, कैंडिडेट का एटलीस्ट कितना होना चाहिए, 7.5 होना चाहिए एसजीपीए, और नो बैकलॉग, और एक भी बैकलॉग नहीं होना चाहिए। तो क्या किया जाएगा, तो यहाँ पे इसको रिटन टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। तो ये हो गई इन्फॉर्मेशन जिसको हम लोगों ने लिख लिया। अब हम लोग यहाँ पे बात करेंगे क्वेश्चन की। चलिए क्वेश्चन की अगर हम बात करें, हम्म, पूरी इंफॉर्मेशन आपका यहाँ पे लिखी हुई है। क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे बोला जा रहा है Divya graduate in bachelor of technology in computer science, यानी कि अगर हम बात करें ग्रेजुएशन वाली कंडीशन, कंडीशन नंबर थ्री की, तो ये आपको फुलफिल होती हुई दिखाई दे रही है। आगे की इंफॉर्मेशन की अगर हम बात करें, है जीरो बैकलॉग, यानी कि बैकलॉग वाली कंडीशन क्या है, एटमोस्ट एक बैकलॉग हो सकता है, तो यहाँ पे जीरो है तो वेल एंड गुड, ये कंडीशन भी आपकी फुलफिल होती हुई दिखाई दे रही है। आगे की अगर हम बात करें तो बोला she has an average SGPA of 9.25, यानी कि ये कंडीशन भी आपको फुलफिल होती हुई दिखाई दे रही है। And the last one she is 26 year old, यानी कि 21 से 26 के बीच होना चाहिए था, यानी कि 21 से 26 के बीच की बात करें तो 21 से 26 यहाँ पे आपका जो एज क्राइटेरिया वो भी आपको फुलफिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। यानी कि यहाँ पे डायरेक्टली अगर हम बात करें तो क्या हो जाएगा, she will be selected, answer क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। बात कर लेते हैं अगले, अगर यहाँ पे हम पूछे गए प्रश्न की, तो अगला प्रश्न आपका यहीं पे है, यहीं से हम लोग इसको भी डिस्कस कर लेते हैं। अगला क्वेश्चन है सूचना तकनीकी में, इसको मैं रिमूव करता हूँ। हम्म। अगला क्वेश्चन में आप देख सकते हैं सूचना तकनीकी में बैचलर ऑफ टेक्नोलॉजी में स्नातक 24 वर्षीय रोहित, यानी कि एज वाला क्राइटेरिया क्या हो रहा है यहाँ पे फुलफिल हो रहा है। और अगर हम बात करें यहाँ पे ग्रेजुएशन वाले क्राइटेरिया की, यानी कि ये क्राइटेरिया आपका फुलफिल हो रहा है। साथ ही साथ यहाँ पे आप देख सकते हैं सूचना तकनीकी, यानी कि ये ग्रेजुएशन वाला क्राइटेरिया भी आपका फुलफिल होता हुआ दिखाई दे रहा है। ने बिना किसी बैकलॉग, यानी कि बैकलॉग की बात करें तो जीरो बैकलॉग है, ये क्राइटेरिया भी आपका फुलफिल हो रहा है। सभी सेमेस्टर में 7.8 का औसत एसजीपीए हासिल किया, यानी कि एसजीपीए वाला क्राइटेरिया आपका फुलफिल नहीं हो रहा। तो हम आएंगे इसके एक्सेप्शनल केस पे। एक्सेप्शनल केस अगर इफ नॉट वन वाला है आपका, ये बी वाला है, तो अगर पहली वाली शर्त पूरी नहीं होती है लेकिन 7.5 एसजीपीए है या इससे अधिक है, तो आप देख सकते हैं कि 7.5 से अधिक है और साथ ही साथ कंडीशन क्या थी, नो बैकलॉग, यानी कि जीरो बैकलॉग, तो यहाँ पे आपको जीरो बैकलॉग वाली कंडीशन भी फुलफिल होती हुई दिखाई दे रही है। तो ऐसे केस में क्या किया जाएगा, कैंडिडेट को रिटन एग्जाम के लिए बुलाया जाएगा। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, उसका लिखित परीक्षा, वह क्या होगा, लिखित परीक्षा के लिए पात्र होगा, यानी कि आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, यहाँ पे करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की। अगला प्रश्न आपका कोडिंग डिकोडिंग पर बेस्ड है, तो फटाफट से यहाँ पे हम बात करेंगे किसकी, लॉजिक की। लॉजिक यहाँ पे क्या लग रहा है, तो लॉजिक के साथ साथ यहाँ पे आपको पैटर्न भी देखने को मिलेगा, यानी कि F R A G R A N C E, fragrance. Fragrance को क्या लिखते हैं हम लोग, सॉरी फ्रेग्रेंस के लिए आपसे पूछा गया है, चलिए पूछ और दिया किसके लिए गया है, एजुकेशन। एजुकेशन को लिखते क्या है, G H F, G H F X D L W Q L W Q और आर। देखिए अगर आपने इस क्वेश्चन को अटेम्प्ट किया तो क्या आपका अप्रोच होता है, आसानी से आप लॉजिक यहाँ पे पिक कर सकते हैं। देखो कैसे, अगर आप इसकी प्लेस वैल्यू लिखोगे पाँच चार इक्कीस तीन एक बीस नौ पंद्रह और चौदह, इन द सेम वे यहाँ पे हो जाएगा सात आठ छः चौबीस चार बारह तेईस सत्रह और अट्ठारह। सामने सामने देखते हैं तो यहाँ पे दो का डिफरेंस, फिर यहाँ पे चार का डिफरेंस, फिर यहाँ पे अलग आपको लॉजिक दिखाई दे रहा है, यानी कि सामने सामने से नहीं बन रहा। तो क्या करोगे, पैटर्न देखोगे, पैटर्न देखोगे तो चार से यहाँ पे सात हो रहा है, यानी कि चार तीन सात, पाँच तीन आठ, तीन तीन छः, इक्कीस तीन चौबीस, एक प्लस तीन चार, फिर यहाँ पे देखोगे तो बीस तीन तेईस, नौ तीन बारह, पंद्रह तीन अट्ठारह, चौदह तीन सत्रह, इस तरीके से यहाँ पे आपको पैटर्न बनता हुआ दिखाई दे रहा है। इन द सेम वे अट्ठारह तीन करोगे तो इक्कीस, छः तीन करोगे तो नौ, सात तीन करोगे तो दस, एक तीन करोगे तो चार, अट्ठारह तीन करोगे तो इक्कीस, फिर यहाँ पे चौदह तीन करोगे तो सत्रह, एक तीन करोगे तो चार, पाँच तीन करोगे तो आठ और तीन चार करोगे तो सात, यानी कि U I J D U, U I J D U, फिर उसके बाद Q D H F, sorry यहाँ पे तीन तीन छः होगा, लास्ट वन यहाँ पे तीन तीन छः यानी कि एफ। ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर यहाँ पे देखने को मिलेगा। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए प्रश्न की, जो कि आपका coded form of blood relation पर बेस्ड है। काफी इजी सा क्वेश्चन है, फटाफट से क्या करना है, यहाँ पे आपको दी गई इन्फॉर्मेशन को लिख लेना है और ये देखना है कि फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन से दिया गया है या फिर सेकंड पर्सन का रिलेशन फर्स्ट पर्सन से दिया गया है। तो यहाँ पे आप क्लियरली देख सकते हैं फर्स्ट पर्सन का रिलेशन सेकंड पर्सन के रिस्पेक्ट में दिया गया है। बात करें यहाँ पे अगर हम हैश का, तो हैश का मतलब क्या है, हस्बैंड है। फिर हम बात करें एट द रेट की, तो एट द रेट का मतलब क्या दिया गया है, बहन यानी कि सिस्टर। एंड का मतलब दिया गया है मदर।
और हम बात करें परसेंटेज का मतलब दिया गया है पुत्र यानी कि सन। ठीक है, क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो क्वेश्चन में यहाँ पे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है। तो अगर हम बात करें हैश की तो हैश का मतलब हस्बैंड यानी कि इनका हो जाएगा हस्बैंड, हस्बैंड। फिर एंड की बात करें तो एंड का मतलब दिया गया मदर यानी कि ये हो जाएगा मदर। हैश का मतलब ये हो जाएगा हस्बैंड। फिर परसेंटेज की बात करें तो परसेंटेज का मतलब दिया है सन। फिर उसके बाद at the rate, at the rate का मतलब दिया है सिस्टर और हैश का मतलब दिया है यहाँ पे आपको हस्बैंड। ठीक है, चलिए अगर हम बात करें जे क्या है, जेड का ससुर है। जे क्या है, जेड का ससुर है। तो देखिए ये इनके हो गए पति, ये पति की हो गई कौन, माता, और माता का पति क्या हो जाएगा, ससुर, यानी कि ये इनकी हो गए पति। ठीक है, जेड की अगर हम बात करें तो ये जेड का हस्बैंड हो गया और ये हस्बैंड की मदर क्या हो जाएगी, सास हो जाएगी, और सास का पति क्या हो जाएगा, ससुर हो जाएगा। यानी कि ये स्टेटमेंट बिल्कुल क्या है आपका करेक्ट है। नेक्स्ट वन की अगर हम बात करें, बोला एन और यू क्या है, भाई हैं, तो ये हो गए इनके पति, ये हो गए इनकी माता, माता के पति इनके हो गए पिता, और पिता का पुत्र क्या हो जाएगा, भाई हो जाएगा। यानी कि ये वाला भी आपका क्या है, बिल्कुल करेक्ट है। एफ और यू की बात करें तो एफ और यू बहन है, अगर ये इसका भाई है तो ऑब्वियस सी बात है भाई की जो बहन एफ है वो भी क्या लगेगी, इसकी सिस्टर लगेगी, तो ये भी क्या है, करेक्ट है। चौथे को चेक मत करना, आंसर मार्क करके इसी को चले आओगे क्योंकि यही वाला क्या है आपका गलत दिया हुआ होगा। यहाँ पे बोला है सी, जी क्या है, सी की माता है, तो देखिए यानी कि ये इनकी मदर हो गई, मदर का ये क्या हो गया, हस्बैंड हो गया, यानी कि पिता हो गया, ये पिता का हो गया पुत्र, ये हो गई इनकी बहन यानी कि पुत्री हो गई। तो एफ क्या है, जी की पुत्री, और ये पुत्री का हस्बैंड है, यानी कि जी क्या हो जाएगी, सी की सास हो जाएगी, ना कि माँ। तो ये वाला क्या हो जाएगा आपका आंसर बनेगा। ठीक है, बात कर लेते हैं हम लोग यहाँ पे अगले पूछे गए प्रश्न की। ये सारे ही तरीके आपको मैंने क्लास में बताए कि कैसे आप इस प्रकार से आसानी से क्वेश्चन को बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो यहाँ पे हम बात करेंगे एट के क्यूब की। एट का क्यूब होता है 512 प्लस आठ का स्क्वायर होता है 500, आठ का स्क्वायर होता है चौंसठ, यानी कि यहाँ पे हम बात करें 512 प्लस चौंसठ को जोड़ोगे तो 576 मिलेगा। इन द सेम वे तेरह की बात करें तो एक सौ उनहत्तर हो गया स्क्वायर प्लस इक्कीस सत्तानवे हो गया आपका क्यूब। अगेन आप देख सकते हैं स्क्वायर और क्यूब पर बेस्ड आपको यहाँ पे क्वेश्चन देखने को मिल रहा है। यहाँ पे हम बात करें तो नौ सात कितना हो जाएगा, सोलह हो जाएगा, नौ छः हो जाएगा पंद्रह, एक सोलह, यहाँ पे हो जाएगा एक एक दो और एक तीन, और यहाँ पे हो जाएगा आपका दो, यानी कि तेईस सौ छाछठ क्या हो जाएगा, राइट आंसर बनेगा, यानी कि ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बात कर लेते हैं अगले पूछे गए क्वेश्चन की। अगला क्वेश्चन भी आपका बिल्कुल इजी सा क्वेश्चन था, यही वो प्रश्न है जिनको आप आसानी से क्या कर सकते थे, बना सकते थे। देखिए कैसे, ये हो गया आठ, ये हो गया सात, ये हो गया छह, तो अगला क्या हो जाएगा पांच, यानी कि बनेगा ई। सब में आपको देखने को मिल रहा है। यहाँ देखोगे तो ग्यारह, ये दो तेरह, तेरह दो पंद्रह, पंद्रह दो सत्रह, यानी कि यहाँ बनेगा क्यू। ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट, ये ऑप्शन आपका एलिमिनेट। नेक्स्ट वन बात करें तो अट्ठारह में से तीन गए पंद्रह, पंद्रह में से तीन गए बारह, बारह में से तीन जाएगा नौ, यानी कि बनेगा आई। ऑप्शन नंबर सी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए। बिल्कुल चुटकियों में आप हल कर सकते थे, तो ऐसा नहीं कि पेपर एकदम से टफ था और इसको बनाया ही नहीं जा सकता था, आसानी से बनाया जा सकता था। और क्वालिफाइंग सेक्शन है तो इसमें किस चीज़ की प्रॉब्लम, आपके पास एटलीस्ट यहाँ पे 50% से ज़्यादा ऐसे क्वेश्चन थे जिनको आप आसानी से बना सकते थे, बाकी के आपके दो और सेक्शंस आपके बच गए।
हिंदी बच गया, छत्तीसगढ़ी लैंग्वेज बच गया, और अगर हम बात करें मैथमेटिक्स में भी आपके पास क्वेश्चंस थे जहाँ से आप आसानी से क्वेश्चंस को बना करके सी सैट के लिए तो बिल्कुल निश्चिंत हो सकते थे, ठीक है। और मैं पूरे ओवरऑल एग्जाम की बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ यहाँ पे रीजनिंग सेक्शन की। लास्ट क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो देखिए पाँच तीन आठ चार बारह यानी कि प्लस थ्री प्लस फोर, नौ तीन बारह प्लस चार यानी कि प्लस थ्री प्लस फोर, सोलह तीन उन्नीस चार तेईस प्लस थ्री प्लस फोर, उन्नीस तीन बाईस तीन पच्चीस यानी कि प्लस थ्री प्लस थ्री। तो यही वाला क्या हो जाएगा आपका, अलग हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा पूछे गए प्रश्न के लिए, ठीक है। तो आई होप कि यहाँ पे आप लोगों ने बिल्कुल, अगर हम बात करें जो एक आपको यहाँ पे सिक्योर्ड स्कोर चाहिए होता है वो आप लोगों ने बनाया होगा, ठीक है। और जो एग्ज़ाम का एक मन में बैठा हुआ है फोबिया कि ऐसा था वैसा था, तो देखो ऐसा कुछ भी नहीं था। अगर हम बात करें यहाँ पे रीजनिंग सेक्शन की, हाँ कह सकते हैं कि कुछ एक क्वेश्चन ऐसे हैं जो कि टफ थे, टाइम टेकिंग थे, लेकिन वहाँ पे आपको टाइम अपना बर्बाद नहीं करना था, टाइम आपको वहाँ पे वेस्ट नहीं करना था। सिलॉक्स की भी बात करें तो थोड़ा सा आपको यहाँ पे बैंकिंग पैटर्न पर बेस्ड क्वेश्चन देखने को मिला। तो आगे के सेशंस में प्रयास रहेगा कि आपको सिलॉक्स के ऊपर भी बिल्कुल डिटेल में यहाँ पे कॉन्सेप्ट्स वगैरह जो भी हैं प्रोवाइड करा दिए जाएँ। तो उम्मीद करते हैं कि आप लोगों के यहाँ पे कितने क्वेश्चन पहली चीज़ तो सही हुए, ये आप लोग क्या करेंगे कमेंट करके बताएंगे। और जल्द ही आप लोगों से मेंस के लिए भी क्या होगी, मुलाकात होगी। तो आपके बिल्कुल एक बेहतर भविष्य की कामना के साथ, आपके एक बेहतर रिजल्ट की कामना के साथ हम लोग अभी विदा लेते हैं फिलहाल, और मिलेंगे नेक्स्ट सेशन में कुछ और अमेजिंग वीडियोज़ के साथ। तो आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।